हाय एवरीवन, सो अभी हम financial policy and corporate strategy discuss करेंगे। सबसे पहले इसका मतलब आप समझ लीजिए कि financial policy and corporate strategy का मतलब क्या है। हम सभी को पता है कि कोई भी धंधा, कोई भी बिजनेस, उसकी शुरुआत कहाँ से होती है? पैसे से होती है। बिना पैसे के कोई धंधा आप नहीं कर सकते। जैसे कि आप देखोगे बहुत सारे ऐसे टैलेंटेड टैलेंटेड लोग होते हैं जिनके पास अच्छा अच्छा आइडियाज होते हैं, बहुत अच्छा आइडियाज होता है, बहुत अच्छा दिमाग होता है, बट उनके पास पैसा नहीं होता है, जिस वजह से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास आइडिया तो बहुत भरपूर अच्छा सा है, बट उस आइडिया को वो एग्जीक्यूट नहीं कर सकते due to lack of money, पैसा नहीं है उनके पास। तो फाइनेंशियल, फाइनेंशियल का मतलब ये पैसा आप समझ लीजिए, अगर जहां पर भी फाइनेंस वर्ड आ जाए मतलब वो पैसा है। तो financial policy, एक तो ये चीज हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि पैसे जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो है, अब जैसे आजकल तो फिर भी ऐसा हो गया है कि अगर आपके पास अच्छा आइडिया हो तो आपको एंजल इन्वेस्टर्स या फिर कहीं से फाइनेंस मिल जाता है, है ना, लोन वगैरह मिल जाता है। तो वही financial policy की हम बात करेंगे और दूसरी चीज corporate strategy की बात करेंगे, क्योंकि आप ये समझ लीजिए कोई भी धंधा को अगर चलाना है तो सिर्फ पैसे से भी नहीं चलेगा, आपके पास एक प्रॉपर रियलिस्टिक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए और साथ ही साथ एक टीम होनी चाहिए। यानी मेरा मानना यह है कि आपका बिजनेस का जो एलिमेंट है वो कहीं ना कहीं तीन एलिमेंट है, तीन एलिमेंट है। पहला क्या, हमारे पास पैसे तो होने पड़ेंगे, बिना पैसों के धंधों को नहीं, बिना पैसे के धंधा नहीं चलेगा। पैसा चाहिएगा आपको, स्टार्टिंग में भी पैसे चाहिए, है ना, और एंड में भी पैसे चाहिए, बिना पैसे के कोई धंधा नहीं है। तो फाइनेंशियल एलिमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज वगैरह फाइनेंस चाहिए हमें। इसके अलावा स्ट्रेटेजी अच्छी चाहिए, क्योंकि अगर सिर्फ पैसा होगा आपके पास प्रॉपर स्ट्रेटेजी नहीं है तो आपका ऐसा हाल होगा कि आप धंधा खत्म बर्बाद कर दोगे आप। यहाँ पर हमने ऑलरेडी देखा था बाईजूस के साथ हमने देखा था, इवन अगर आप अनअकैडमी की भी कहानी सुनोगे तो अनअकैडमी ने भी क्या किया था, स्टार्टिंग में उन्होंने बहुत सारे फंड तो उठा लिए थे, है ना, मार्केट से बहुत पैसा उठाया उन्होंने, और उन्होंने इतना एग्रेसिव मार्केटिंग किया, इतना एग्रेसिव मार्केटिंग किया कि आपने देखा भी होगा कि आईपीएल वगैरह में भी अनअकैडमी ने ब्रांड एम्बेसडर बन, मतलब एक होता है ना एडवर्टीजमेंट वगैरह में उन्होंने एकदम वो ले लिया था पूरा का पूरा। एंड इसके अलावा इंडियन टीम में भी आ गए थे वो जर्सी में अनअकैडमी जो है, उन्होंने इतना एग्रेसिवली मार्केटिंग किया, उससे उनका सेल्स तो बढ़ा, शॉर्ट टर्म में उनका सेल्स बहुत बढ़ा, बहुत नाम कमाया उन्होंने, है ना, लेकिन पैसा इतना ज़्यादा फूंक दिया कि लॉन्ग टर्म सस्टेन ही नहीं कर पाए प्रॉपर्ली, और आज उनकी बहुत बुरी हालत है। आज जहाँ तक मैंने सुना है मतलब कि आ, अब वो कॉस्ट कटिंग करने पे लग गए, बहुत सारे टीचर्स को उन्होंने बाहर का रास्ता दिखा दिया। तो यानी कहने का मतलब यही है, प्रॉपर रियलिस्टिक स्ट्रेटेजी होनी पड़ेगी कि जिनसे आप लोगों ने पैसे लिए हैं, जो भी इन्वेस्टर्स ने आपकी कंपनी में पैसे लगाए, आप उनको प्रॉपर रिटर्न्स दो, है ना। तो ये स्ट्रेटेजी होनी बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा इस स्ट्रेटेजी को होने के लिए एक अकेला आदमी, आप ये समझ लीजिए, धंधा नहीं कर सकता, क्योंकि हम बात करते हैं एंटरप्राइज की, और एंटरप्राइज में एक अकेला आदमी नहीं होता। हम बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन की, ऑर्गेनाइजेशन एक आदमी से नहीं चलता है, प्रॉपर टीम चाहिए होती है। तो आप ये समझ लीजिए यहाँ पर कोई भी धंधा करने के लिए हमें क्या चीज़ चाहिए, तीन चीज़ चाहिए हमें, पैसा चाहिए, प्रॉपर स्ट्रेटेजी चाहिए, और तीसरा मैनेजमेंट टीम चाहिए, एक अच्छी मैनेजमेंट टीम चाहिए। और वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ भी अगर मैं पहले पढ़ाऊँ कि एक बिजनेस जो है एक बिजनेस जो है उसके अंदर थ्री फंडामेंटल एसेंशियल एलिमेंट्स होने पड़ेंगे। Clear and realistic strategy, the financial resources, controls and system, the right management team and process to make it happen. यानी फंडामेंटल्स ऑफ बिजनेस में क्या हो गया, स्ट्रेटेजी, फाइनेंस, मैनेजमेंट। और पहले नाम भी ये था, है ना, हमारे अब तो AFM नाम है, एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट मैनेजमेंट, पर पहले पता है पहले नाम था स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो पहले जो पुराना नाम था स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ये उसी का ही है। देखो स्ट्रेटेजिक मतलब आपको एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस कोई पूछे तो आप बोल देना strategic financial management. Elements of business क्या है, पुराना जो नाम है स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट, मतलब strategy, financial resources, financial control system, पैसा है ना, स्ट्रेटेजी, पैसा, प्रॉपर मैनेजमेंट टीम, मैनेजमेंट। इसलिए स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो धंधा है वो धंधा का ही तो ये हम सिलेबस पढ़ रहे हैं। तो I think आपको ये चीज अभी क्लियर हुआ है। अब आगे मैं ये बोलना चाहता हूँ कि यहाँ पर हम वही बात कर रहे हैं कि देखिए हमारे पास सिर्फ पैसा होगा, सिर्फ पैसा की पॉलिसी बनाओगे तो नहीं चलेगा, सिर्फ पैसा होने से धंधा नहीं बनता, पैसे के साथ प्रॉपर स्ट्रेटेजी होनी पड़ेगी। तो इसलिए फाइनेंस और स्ट्रेटेजी, कॉर्पोरेट लेवल में अच्छी स्ट्रेटेजी होनी पड़ेगी। जैसे हमने देखा था अंबानी जी ने, देखो अंबानी जी के पास पैसा बहुत है और उनको पैसे देने वाले भी बहुत है, तो अंबानी जी को इस चीज में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। अगर हम बात करें मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी, तो मुकेश अंबानी अनिल अंबानी दोनों के पास देखा जाए तो एक समय में बहुत पैसा, दोनों के पास पैसा था, था कि नहीं था पता है, जब बंटवारा हुआ तो अनिल अंबानी के पास तो अच्छा खासा पैसा था, बट अनिल अंबानी के पास कहीं ना कहीं प्रॉपर स्ट्रेटेजी नहीं थी, कहीं ना कहीं मैनेजमेंट टीम नहीं था, उस वजह से आज अनिल अंबानी बर्बाद हो गया कहीं ना कहीं, है ना, बैंकरप्ट भी हो गया था बीच में, मुकेश अंबानी ने बचाया क्या था वो एक्स वाई जेड हम सभी को पता है। लेकिन वही मुकेश अंबानी के पास पैसे के साथ साथ स्ट्रेटेजी भी थी, मैनेजमेंट टीम भी था, प्रॉपर स्ट्रेटेजी के साथ। सोचो उन्होंने, अनिल अंबानी के पास ऑलरेडी रिलायंस इंडस्ट्रीज था, जो पहले हम रिलायंस फोन यूज करते थे, रिलायंस का नेटवर्क यूज करते थे, वो रिलायंस का नेटवर्क खत्म हो गया और मुकेश अंबानी जी ने नए से जियो लॉन्च किया और वो सोचो आज एक नंबर पे। तो मतलब एक इधर अनिल अंबानी के पास ऑलरेडी रिलायंस टेलीकम्युनिकेशन है कंपनी, वो उन्होंने होते साथ ही जो कंपनी उसको बर्बाद कर दिया, खत्म हो गई। और एक इधर नई कंपनी फॉर्म की और वो जियो आज टॉप में। तो यानी corporate strategy जो है वो अनिल अंबानी ने लगाई, ताकि उसने अपने पैसों का भरपूर उपयोग किया और स्ट्रेटेजी लगा के और बड़ी कंपनी खड़ी कर दी, है ना। I think कुछ रुक तो नहीं रहे, है ना। और और अभी तो हमने रिसेंटली कुछ टाइम पहले हमने देखा ही था, है ना, कुछ टाइम पहले अगर आप लोगों को याद होगा, उन्होंने अपने बेटे का प्री वेडिंग क्या जोरदार किया, आ, मतलब कितना जोरदार किया प्री वेडिंग की, मतलब मत पूछे, कहाँ कहाँ से बाहर से सेलिब्रिटी, सारे खान्स को सबको नचवा दिया, मतलब कुछ नहीं छोड़ा। आप सोचिए, तो यही बात है। तो अभी हम यही चीज पढ़ने वाले हैं financial policy and corporate strategy में। हम छह टॉपिक पढ़ेंगे वन बाय वन। पहला advance role of CFO. CFO मतलब क्या होता है? Chief financial officer. Chief financial officer का पहले काम था सिर्फ फाइनेंशियल रिलेटेड मैटर्स, है ना, फाइनेंशियल मैनेजमेंट करना, जो भी फाइनेंशियल रिसोर्सेस है उसको प्रॉपर तरीके से कंट्रोल करना, इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली यूटिलाइज करना, ताकि ऑप्टिमल बेनिफिट लिया जा सके। ये पहले सीएफए को और सीएफओ का रोल था। यानी ट्रेडिशनली अगर मैं आपको बताऊं, है ना, पहले मैं सीएफओ का एडवांस रोल ही आपको पढ़ा रहा हूं मैं। ट्रेडिशनली अगर मैं आपको बताऊं तो पहले सीएफओ का ट्रेडिशनल रोल क्या था पता है? गवर्नेंस। हम सभी को पता है गवर्नेंस का मतलब क्या होता है। अभी उम्मीद मत करना, मैं सिखाऊंगा। और अगर कभी भी ये चीज होता है ना कि आप बोलोगे नहीं सर हमें तो नहीं पता, तो चैट जीपीटी खोलिए, वहां पर डाल दीजिए, आपको मिल जाएगा, है ना। चैट जीपीटी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो वहां खोल दीजिएगा। बट I think आपको पता है गवर्नेंस पहले ट्रेडिशनल रोल था इसका, सीएफओ का गवर्नेंस, कंप्लायंस वगैरह करना, जो भी आपके सेबी के या फिर इनकम टैक्स के जो भी है सारी चीज़ों का, कंपनी एक्ट है जो भी, उन सब का कंप्लायंसेस करना, कंट्रोल्स, है ना, अलग अलग टाइप के कंट्रोल्स, इंटरनल कंट्रोल्स। इसके अलावा फाइनेंशियल, मेनली यहाँ पर फाइनेंशियल कंट्रोल था ये, ठीक है, एंड बिजनेस एथिक्स। तो ट्रेडिशनली रोल ऑफ सीएफओ ये था, आपको याद रखना पड़ेगा। सर पहले रोल ऑफ सीएफओ क्या था? जीसीसीबी या जीबीसीसी बोल दो आप, ठीक है, या जीबीसीसी। तो यहाँ पर पहले रोल था ट्रेडिशनल रोल, ये याद रखना पड़ेगा आपको। क्या पता एमसीक्यू में कहीं कुछ फ्रेम हो जाए। पहले ट्रेडिशनल रोल सीएफओ का क्या था? चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर का गवर्नेंस से रिलेटेड था, compliances, controls and business ethics, ये था। लेकिन पेंडेमिक के बाद पता चला कई सारी कंपनियां बर्बाद हो गई। तो पोस्ट पेंडेमिक अब सीएफओ का जो रोल आया है वो और एडवांस हो चुका है, यानी पहले ये था ही नहीं एडवांस रोल, तो अभी आपका एडवांस कुछ कुछ रोल आ चुका है सीएफओ का, वो हमें पढ़ना है, है ना। तो ये भी तो स्ट्रेटेजी का हिस्सा है कि सीएफओ को अब और ज्यादा रोल दो। अगर कोई भी सीएफओ की पोजीशन में बैठेगा तो apart from governance, compliance, controls and business ethics, उसे और ये चार रोल दिए जाएंगे, that is risk management, supply chain management, mergers acquisition and corporate restructuring, ESG financing. तो इसके लिए हमें एक शॉर्टकट भी बनाना पड़ेगा याद करने के लिए। आर एस एम ई है ना, और रेम्स, रेम्स बना सकते हैं हम यहाँ पर। रूल क्या है? रेम्स है। आर से risk management, ई से ई एस जी फाइनेंसिंग, एम से mergers acquisition and corporate strategy, corporate restructuring sorry, और एस से सप्लाई चेन। तो ये मैं चारों चीज आपको समझाऊंगा, टेंशन की कोई बात नहीं, चारों चीज पढ़ाऊंगा। मतलब मैं अब आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अब हम टॉपिक में क्या पढ़ने वाले हैं। सीएफओ का जैसे मैंने बताया एडवांस रोल आ चुका है। पहले कुछ कुछ रोल था, गवर्नेंस था, कंप्लायंस था, कंट्रोल था, है ना, बिजनेस एथिक्स था। इसके अलावा अब एडवांस रोल क्या क्या आ चुका वो अभी हम पढ़ेंगे। फिर strategic financial decision making framework हम पढ़ेंगे, है ना, कि वहां पर क्या क्या आपके की डिसीजंस लेने होते, मतलब वो सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे, आगे देखेंगे। स्ट्रेटेजी डिफरेंट हायरार्की लेवल्स भी होती हैं यहाँ पर, कॉर्पोरेट लेवल होता है, बिजनेस लेवल होता है, फंक्शनल लेवल होता है, वो हम पढ़ेंगे। फाइनेंशियल प्लानिंग पढ़ेंगे, इंटरफेस पढ़ेंगे financial policy और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का, और balancing financial goals vis-a-vis sustainable growth. यानी आप ये समझिए छह टॉपिक आपको पढ़ना है, वन बाई वन हम सारा पढ़ लेंगे और अच्छे से समझ के पढ़ लेंगे। एग्जाम में अगर इससे कोई क्वेश्चन आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे ख्याल से चार मार्क्स से ज़्यादा कभी नहीं आएगा, ये आया भी नहीं, कभी आया भी नहीं चार मार्क्स से ज़्यादा, तो फिर भी हम सिक्योर कर लेंगे, जहाँ से भी आए हम सिक्योर कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए, और ऐसा नहीं कि हमेशा आया, कभी कितने बार तो आया ही नहीं, यहाँ से एक भी क्वेश्चन नहीं आया। तो देखिए पहला अगर मैं बात करूँ एडवांस रोल ऑफ सीएफओ, अगर मैं बात करूँ तो वही था कि सीएफओ का मेन रोल ये था कि शेयर होल्डर का वेल्थ को मैक्सिमाइज किया जा सके, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है सीएफओ क्या एक ऑर्गेनाइजेशन का मेन रोल ही वही होता है। एक ऑर्गेनाइजेशन का मेन रोल क्या होता है, जो उनके इन्वेस्टर्स हैं, जो शेयर होल्डर्स उनके इन्वेस्टर्स हैं, उनका वेल्थ मैक्सिमाइज किया जा सके। आप सोचिए अगर आप एक इन्वेस्टर हो, आप अगर किसी भी कंपनी में पैसा लगा रहे हो किस उम्मीद में कि आपका वेल्थ मैक्सिमाइज हो सके। अगर वो कंपनी उस चीज में नाकाम रही, वो भले कितनी एथिकल कंपनी हो, कितनी अच्छी कंपनी हो, आप उसे छोड़ दोगे, आप बोलोगे तू जा, तेरा कोई काम नहीं है। क्योंकि आप उस कंपनी में अगर भरोसा कर रहे हो तो एक ही बात पे क्या वो आप, आपको उम्मीद है कि वो आपका वेल्थ को मैक्सिमाइज करके देगा। तो यहाँ पर मेन रोल ऑफ सीएफओ ये था कि वेल्थ मैक्सिमाइज करके देना शेयर होल्डर का by taking care of financial health of an organisation. मैंने कहा ना पहले पैसे से रिलेटेड, फाइनेंशियल हेल्थ से रिलेटेड ही काम था किसका, सीएफओ का, और वो इंप्लीमेंट, उसका काम ही था ओवरसी और इंप्लीमेंट करना एडिक्वेट फाइनेंशियल कंट्रोल। तो मैंने आपको कहा था ना जो ट्रेडिशनल रोल था उसमें कंट्रोल में फाइनेंशियल कंट्रोल ही उसका काम था, है ना, governance, compliance, financial control and business ethics. अब ऐसा हो चुका है कि पेंडेमिक के बाद अब उनको strategic and operational decision making में भी कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। यानी सीएफओ का रोल, सीएफओ का रोल को एडवांस कर दिया गया। बोला आप सिर्फ फाइनेंशियल से रिलेटेड मैटर में देखने से नहीं चलेगा, अब आपको strategic decision making, operational decision making में भी अपना सपोर्ट को कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा, आपको वहां पर भी सपोर्ट देना पड़ेगा। आपका हम काम अब बढ़ा देते हैं, हम उम्मीद करते हैं मल्टीटास्किंग हो गया। तो यहाँ पर पोस्ट पेंडेमिक सीएफओ का रोल में बढ़ोतरी हुआ है, एडवांसमेंट हुआ है, चार और रोल जुड़ चुके हैं, that is REMS, R E M S. R से क्या risk management, ई से क्या ईएसजी फाइनेंसिंग, एम से क्या mergers acquisition and corporate restructuring, और एस से सप्लाई चेन मैनेजमेंट। तो ये चार पॉइंट आपको याद करना है, ये चार पॉइंट मेन लिख के आना आपको, उसके बाद अंदर का मसाला जो है वो आप समझ के लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन चार पॉइंट आपको अच्छे से याद कर लेना, मेरे साथ याद करो, अभी टाइम बाद में टाइम नहीं है, मेरे साथ याद करो। क्या था शॉर्टकट, रेम्स, रेम्स आना चाहिए। रेम्स में आर से क्या risk management, ई से ईएसजी फाइनेंसिंग, एम से है mergers acquisition and corporate restructuring, और एस से क्या सप्लाई चेन मैनेजमेंट। तो अब चलिए एक एक करके हम एक एक बात करते हैं। तो यहाँ पर अब सीएफओ से एक्सपेक्ट किया जाता है, नाउअडेज अब सीएफओ से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो risk management सिस्टम का भी ओवरऑल फंक्शनिंग लुक आफ्टर करें।
उनको दे, देखना होगा कि पूरा risk management जो सिस्टम है हमारा, रिस्क को मैनेज करने का, क्योंकि इन्वेस्टर्स हमसे ये उम्मीद लगाए बैठा कि हम उनका रिटर्न को मैक्सिमाइज करेंगे और रिस्क को मिनिमाइज करेंगे। तो risk management सिस्टम जो ऑर्गेनाइजेशन का है उसका ओवरऑल फंक्शनिंग को लुक आफ्टर करना है किसको, सीएफओ। अब यहाँ पर आप सोचोगे कि एकदम प्रैक्टिकल हम डीपली पढ़ेंगे वो चीज़ नहीं होगा, जितना जहाँ पर जो नेसेसरी होगा मैं समझाऊंगा आपको, ताकि आपको एग्जाम में पॉइंट याद रहे, रेलेवेंट चीज मैं आपको सब कुछ समझाऊंगा। तो वैसे मैंने कहा risk management, अब आप लिख पाओगे पूरे risk management सिस्टम को लुक आफ्टर करना है किसको, सीएफओ को, पूरा उसका फंक्शनिंग को लुक आफ्टर करना है। दूसरा सप्लाई चेन मैनेजमेंट, जैसे सप्लाई चेन में भी सीएफओ का रोल है। सप्लाई चेन में होता है क्या है, पहले हम सप्लायर से रॉ मटेरियल प्रोक्योर करते हैं, है ना, और फिर बाद में रॉ मटेरियल से मतलब पैसे होने से नहीं होगा ना, आपको उसमें भी देखना पड़ेगा कि आपका इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी में रॉ मटेरियल आपके पास आ रहा हो, रॉ मटेरियल आपके पास जिस जिस टाइम में आपको चाहिए उस टाइम में आपको प्रोक्योरमेंट हो रहा हो। कई बार ऐसा हो जाता है कि हमारे पास रॉ मटेरियल होने की वजह से मैन्युफैक्चरिंग रुका हुआ है, तो रॉ मटेरियल्स के मैटर में प्रॉपर प्रोक्योरमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, सही दाम में प्रोक्योरमेंट होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप सही दाम में रॉ मटेरियल नहीं खरीदोगे फिनिश गुड्स का दाम बढ़ जाएगा और अल्टीमेटली मार्केट में कम्पीट नहीं कर पाओगे। तो रॉ मटेरियल, मैन्युफैक्चरिंग, है ना, उसके बाद सप्लाई चेन जो है हमारा, आगे हम डिस्ट्रीब्यूटर को सप्लाई करेंगे, उससे होलसेलर से रिटेलर से अल्टीमेटली कंज्यूमर में जाएगा और वहां से कंज्यूमर का जो फीडबैक होगा वो सारा जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है, वो सप्लाई चेन मैनेजमेंट को भी अब किसको लुक ओवर करना पड़ेगा, सीएफओ को, उसको भी लुक ओवर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर सप्लाई चेन में प्रॉब्लम आ गई तो इनडायरेक्टली फाइनेंस में प्रॉब्लम आ जाएगी। और सीएफओ का काम क्या है, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, तो फाइनेंस का तो इसमें भी देखा जाए तो कहीं ना कहीं कनेक्शन है। तो वही बात यहाँ पर लिखा हुआ है, post pandemic supply chain management has been posing the challenge for the company to maintain the sustainable growth. अब देखिए यहाँ पर मैं बता दूं, ये पूरा का पूरा जो चैप्टर अभी हम पढ़ रहे हैं, यहाँ पर आपको पता है यहाँ पर सस्टेनेबल ग्रोथ को ज्यादा अहमियत दिया गया है, एग्रेसिव ग्रोथ को ज्यादा अहमियत नहीं दिया गया। जैसे मैं आपको बता दूं, वो कंपनी ज्यादा बेहतर है जो थोड़ा थोड़ा ही सही इकोनॉमिकली थोड़ा थोड़ा स्टेबल वे में ग्रो कर रही है, इकोनॉमिकली थोड़ा थोड़ा करके ग्रो कर रही है। लेकिन बहुत सारी कंपनी क्या करती है पता है, आजकल आप देखते होंगे स्टार्टअप वगैरह में देखते हैं, आजकल सारी कंपनीज एकदम रेस में लग गई है, वो एग्रेसिव सेल के पीछे भागती है, उसके चलते वो बहुत कैश भी बर्न करती है। अगर हम स्टार्टअप देखिए, अभी शार्क टैंक में देखता हूँ बहुत, ठीक है, तो शार्क टैंक में बहुत सारे लोग आते हैं, तो उनको ये शार्क टैंक, ये शार्क्स लोग जो है वो ये पूछते हैं इन्वेस्टर को, सॉरी इन्वेस्टर बोल रहा हूँ, जो फाउंडर हो गए, जो भी स्टार्टअप के फाउंडर हो गए, शार्क्स उनको ये पूछते हैं कि आप प्रॉफिटेबल हो या नहीं हो। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं नहीं हम प्रॉफिटेबल नहीं है, हम, हम तो कैश बर्न हो रहा है हमारा, मतलब हमारा जितना सेल्स हो रहा है उससे ज़्यादा हमारे खर्चे हैं, उल्टा हम नेगेटिव में जा रहे हैं, कैश बर्न हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि वो एग्रेसिव मार्केटिंग के पीछे भागते हैं। एग्रेसिव मार्केटिंग करने से सेल्स तो बढ़ता है बट मार्केटिंग एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उस चक्कर में आगे जाके क्या होता है, हम शुरुआत में तो सेल्स बढ़ाते हैं सेल्स इतना ज़्यादा बढ़ा देते हैं हम उसको एग्रेसिव मार्केटिंग करके सेल्स तो हमारा बढ़ जाता है, बट आगे जाके मान लो कोई दूसरा कंपटीटर आ गया और वो हल्का सा कम प्राइसिंग में या फिर प्रॉपर तरीके से कुछ भी आपको कम्पीट करने लगेगा और आगे जाके आपके पैसे भी खत्म हो गए क्योंकि आपने एग्रेसिव मार्केटिंग की, कैश फाइनेंशियल में प्रॉब्लम आ गया, फाइनेंस में प्रॉब्लम आ गया, आपका पैसे शॉर्ट हो रहे हैं अब आपके, है ना, तो पैसे अब शॉर्ट हो रहे हैं, अब आगे जाके अब एग्रेसिवली मार्केटिंग भी नहीं कर पा रहे हो और आपका नेगेटिव रिजल्ट दिख रहा है इधर तो, क्योंकि आपने एग्रेसिवली सेल किए। सिर्फ सेल ज्यादा होने से नहीं चलेगा, प्रॉफिटेबल भी तो होना चाहिए। तो आगे जाके क्या पता एग्रेसिव ग्रोथ के चक्कर में आप आगे जाके सस्टेन ही ना कर पाओ, लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव ही ना कर पाओ, तो फिर वो क्या काम करे। इससे अच्छा है कि हमारा सेल थोड़ा सा कम हो, पर ऐसा हो सेल्स कि हम प्रॉफिटेबल हो। प्रॉफिटेबल होंगे तो उससे क्या होगा, जो पैसा हमारे पास प्रॉफिट जनरेट हो रहा है उसको हम री इन्वेस्ट करेंगे, री इन्वेस्ट करके फिर हम उससे उसके जरिए और अपने यूनिट्स को एक्सपांड कर सकते हैं हम और अपना सेल को बढ़ा सकते हैं। यानी ऑर्गेनिकली भी तो आप जा सकते हो, ऑर्गेनिकली भी सेल्स बढ़ता है, बट आजकल इनऑर्गेनिक वे में सेल्स बढ़ाया जाता है, एक्सेस मार्केटिंग किया जाता है। जैसे कि आप देखते होंगे इंस्टाग्राम वगैरह में पॉपअप आते रहता है ये वो वगैरह वगैरह, है ना। एग्रेसिव लोग भागते किसके पे, एग्रेसिव मार्केटिंग के पीछे भाग के एग्रेसिव सेल्स करने की कोशिश करते हैं। तो वही यहाँ पर ये, ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है, ये स्ट्रेटेजी में यही कहता है कि अब एग्रेसिव ग्रोथ के पीछे मत जाओ, अब सस्टेनेबल ग्रोथ के पीछे जाओ, मतलब सस्टेन करो, आपका ग्रोथ ऐसा हो जो लॉन्ग टर्म तक सस्टेन करे, ऐसा नहीं कि शॉर्ट टर्म में आपने बहुत ग्रोथ कर ली और बाद में फूस होके खत्म हो गया, ऐसा कोई काम मत, है ना। तो वही चीज यहाँ पर बोलना चाह रहा है कि अब कंपनी को सस्टेनेबल ग्रोथ मेंटेन करना चैलेंजिंग हो गया है। Since CFOs are caretakers of finance of the company, considering the financial viability of the supply chain management, their role has now become more critical. तो मैंने आपको समझा दिया है कि सस्टेनेबल ग्रोथ को मेंटेन करना चैलेंजिंग हो चुका है, और जबकि जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर है, सीएफओ है, वो फाइनेंस को टेक केयर करता है, तो उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वो सप्लाई चेन मैनेजमेंट। I think ये आपको क्लियर हो चुका है। फिर mergers, acquisition and corporate restructuring, हमने देखा कई सारी कंपनीज आपस में मर्ज हो रही है, जैसे वोडाफोन आइडिया का मर्जर हुआ था, है ना, फ्लिपकार्ट स्नैपडील जहाँ तक मैं क्लियर हूँ उनका बीच में मर्जर हुआ था, और भी कई सारी कंपनी का, अपोलो म्यूनिच और उनका I think H D F C का मर्जर हुआ था। तो बहुत सारी कंपनी मर्ज हो जाती है। क्यों मर्ज हो जाती है बहुत सारी कंपनी? क्योंकि उन्हें लगता है हम आपस में कम्पीट करने के चक्कर में, मान लीजिए मैं एक कंपनी हूँ, आप एक कंपनी हो, हम सेम सेक्टर में, हम आपस में कम्पीट करने के चक्कर में ना मैं कमा पा रहा हूँ ना आप कमा पा रहे हो, आपके हमारे कस्टमर भी बटे हुए, पर हमने सोचा कि अगर हम मर्ज हो जाए तो हम ऐसे सिचुएशन में एक तो कंपटीशन एलिमिनेट कर सकते हैं और दूसरा हमें सिनर्जी बेनिफिट भी मिलेगा। आपके अंदर जो बहुत सारी खूबियाँ है, हमारे अंदर खूबियाँ, उसका मिलन हो जाएगा, और जो जो हमारे प्रॉब्लम्स है उसको हम क्या पता नजर दूर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मर्जर्स एंड एक्विजिशन और कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग में आप बोलोगे सीएफओ का क्या काम है। सीएफओ जबकि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर है तो सीएफओ को लुक आफ्टर करना पड़ेगा कि क्या हमें सिनर्जी बेनिफिट मिलेगा, कहाँ हम अपना प्रॉफिट को बढ़ा पाएंगे, फाइनेंशियली हम किस पोजीशन में रहेंगे, हमें ऐसा है कि हमारा फिर जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी है वो भी हमारी दूर हो जाएगी क्या। तो उससे related mergers acquisition corporate restructuring भी हमारा रोल प्ले करते हैं। उसे हम चेक करेंगे हमारा पी रेशियो आफ्टर मर्जर हमारा पी रेशियो बढ़ेगा कि घटेगा, है ना, हमारी अर्निंग में सिनर्जी आएगा कि नहीं आएगा, और ऑटोमेटिकली उससे हमारा प्राइस भी बढ़ेगा। तो इसलिए मर्जर्स एक्विजिशन कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग में भी आपका नीड पड़ता है सीएफओ का। पढ़ लेते हैं। Since in recent period to maintain the growth and capture the market share there has been a spate, spate मतलब series, series of mergers and acquisition, क्योंकि अब देखा हमने बहुत सारे मर्जर्स एंड एक्विजिशन हुए रिसेंट ईयर में, and hence the role of CFO has become more crucial because this are strategic decision and any error in them can lead to collapse of the whole business. क्योंकि गलत कंपनी के साथ मर्जर कर ले तो बर्बाद भी हो सकते हो। देखिए मर्जर्स होने से कई बार आबाद हो जाते, कई बार मर्जर्स के चक्कर में बर्बाद भी हो जाते, इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो अब यहाँ पर ये देखिए risk management, supply chain, mergers acquisition, corporate restructuring मैंने आपको समझा दिया। ईएसजी फाइनेंसिंग, ईएसजी का मतलब क्या है? ईएसजी का मतलब अगर आप चैट जीपीटी में मारोगे तो आपको मिल जाएगा। देखिए मैंने भी यहाँ पर चैट जीपीटी से निकाल के रखा है आपको समझाने के लिए, एकदम नीचे मैंने डाल दिया। ईएसजी का मतलब होता है environment, social and governance. It's a framework used to evaluate a company sustainability. मैंने कहा ना पूरा का पूरा ये चैप्टर अगर आप देखोगे सस्टेनेबिलिटी को ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है, एग्रेसिव ग्रोथ को इंपॉर्टेंस नहीं देता है। तो ईएसजी का मतलब है environment, social governance. Environmental criteria ये कहता है कि आप नेचर को ध्यान में रखते हुए परफॉर्म कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, है ना। नेचर जो नेचर के बीच अगर आप ध्यान में रखते हुए परफॉर्म करोगे तो लॉन्ग टर्म तक आप टिक पाओगे, अदरवाइज आप लॉन्ग टर्म तक टिक नहीं पाओगे। तो यहाँ पर स्टीवर्ड ऑफ नेचर मतलब नेचर को लुक आफ्टर करते हुए आप कंपनी को परफॉर्म, कंपनी परफॉर्म कर रही कि नहीं कर रही, ये बहुत मायने रखते हैं। सोशल क्राइटेरिया मतलब एम्प्लॉइज के साथ सोशली एक्टिव, यानी एम्प्लॉई, सप्लायर, कस्टमर, कम्युनिटी के साथ आप कितना अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड कर रहे हो। क्योंकि अगर आप मान लीजिए एम्प्लॉय, सप्लायर, इन लोगों के साथ आपके रिश्ते अच्छे नहीं होंगे तो फिर आप सर्वाइव नहीं कर पाओगे। तो इनके साथ आपके कैसे रिश्ते वो मायने रखिए। तीसरा गवर्नेंस, गवर्नेंस का मतलब आपको पता है companies leadership, ethics and transparency. जितना ज़्यादा धंधा ट्रांसपेरेंट रहेगा उतना ज़्यादा चांसेस उसका आगे बढ़ने का। तो ईएसजी में आपका क्या गया, एनवायरनमेंट, सोशल गवर्नेंस, उसका मतलब भी मैंने फटाफट से आपको गो थ्रू करवा दिया। तो ईएसजी फाइनेंसिंग जो है, ईएसजी फाइनेंसिंग में भी आपका रोल रहता है किसका, सीएफओ का रोल रहेगा, क्योंकि यहां पर वो ये देखेगा कि आप, सॉरी ये नहीं है, ये नहीं, गलत बोल दिया, ईएसजी फाइनेंसिंग ये रहा है ना। यहां पर भी देखिए, with the evolving of the concept of ESG their role has been shifted from traditional financing to sustainability financing. देखिए फिर से आ गया वर्ड सस्टेनेबिलिटी।
क्योंकि अगर आपको लॉन्ग टर्म सस्टेन करना है तो आपको ईएसजी को भी ध्यान में रखना, यानी सप्लायर एम्प्लॉय सबके साथ अच्छे रिश्ते होने, गवर्नेंस आपका अच्छा है, एथिकल हो आप, है ना, ऑर्गेनिकली काम कर रहे हो, एनवायरमेंटली आप सोच रहे हो, है ना, एनवायरमेंटल में भी आपका कंट्रीब्यूशन है, आप एनवायरमेंटल डैमेज वगैरह नहीं कर रहे, ये सब चीज़ों का आप ध्यान रखोगे तो यहाँ पर भी सीएफओ को ध्यान रखना है ताकि सस्टेनेबिलिटी में शिफ्ट हो सको। सस्टेनेबिलिटी फाइनेंसिंग लॉन्ग टर्म के पीछे आपका लॉन्ग टर्म विजन रहना चाहिए। तो मैंने आपको जितना हद तक बेस्ट पॉसिबल हो सके मैंने आपको समझा दिया चारों का मतलब। risk management सिस्टम का ओवरऑल फंक्शनिंग देखना है, सप्लाई चेन मैंने बता दिया, प्रोक्योरमेंट से लेके मैन्युफैक्चरिंग से लेके डिस्ट्रीब्यूशन आपका है, उसमें भी आपका सीएफओ का रोल है ताकि सस्टेनेबल ग्रोथ मिल सके। मैंने उसका एग्जाम्पल भी लिया था आपको। मर्जर्स एक्विजिशन कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग में भी सीएफओ का रोल रहेगा, क्योंकि अगर आप मान लीजिए अच्छा मर्जर हुआ तो आपको बेनिफिट देगा, खराब मर्जर हुआ तो आप बर्बाद भी हो सकते हो। ईएसजी फाइनेंसिंग भी मैंने आपको समझा दिया कि अब ईएसजी के वजह से रोल सीएफओ का रोल ट्रेडिशनल फाइनेंसिंग से सस्टेनेबिलिटी फाइनेंसिंग में शिफ्ट हो गया। तो I think अब एडवांस रोल ऑफ सीएफओ अब आपको क्लियर हो चुका है। अंदर का मसाला आप खुद बना के भी लिख सकते हो, अदरवाइज जो जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है इसके बेसिस में भी लिख सकते हो, बना के भी लिख सकते हो अब यहाँ पर, ठीक है, बना के लिख सकते हो आराम से। याद रहेगा, यस याद रहेगा, risk management, ESG financing, merger acquisition, supply chain management. चलिए, तो I think ये पूरा एकदम अच्छे से क्लियर हो चुका हमारा। अब हम बात करेंगे strategic financial decision making framework. तो यहाँ पर भी मैं वही बोलना चाहता हूँ कि देखिए इन्वेस्टर जो है, एक इन्वेस्टर अगर मेरी कंपनी में पैसा लगा रहा है, मान लीजिए आप इन्वेस्टर हो, आप मेरी कंपनी में अगर पैसा लगा रहे हो तो आप क्यों लगा रहे हो? ताकि आपका वेल्थ जो है मैक्सिमाइज हो सक हो सके by selecting optimum investment and financial opportunity. मतलब वो ऐसी जगह में पैसा लगाएगा जहां उसको दिखेगा कि उसका इन्वेस्टमेंट एकदम सूटेबल है, सेटिस्फैक्ट्री इन्वेस्टमेंट है, ऑप्टिमल। मान लीजिए आप एक इन्वेस्टर हो, आपके पास फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ है, कंपनी तो हजारों है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ थोड़े ना हजारों कंपनी में लगाओगे। अब वैसी कंपनी में पैसे लगाना प्रेफर करोगे जिस पे आपको भरोसा आएगा कि वो आपके रिटर्न्स को मैक्सिमाइज करके देगा और रिस्क कम करेगा, यानी आपके वेल्थ को मैक्सिमाइज करके देगा, उसी कंपनी में आप पैसे लगाओगे ताकि आपको लगे कि आपका इन्वेस्टमेंट जो है वो ऑप्टिमल। तो वही बात यहाँ पर लिख रहा है कि इन्वेस्टर अपना वेल्थ को मैक्सिमाइज करने के लिए वही इन्वेस्टमेंट को सेलेक्ट करेगा जो ऑप्टिमम है और जो उसको मैक्सिमम एक्सपेक्टेड रिटर्न देगा एट मिनिमम रिस्क। तो इसी वजह से इन्वेस्टर के इसी पॉइंट को ध्यान में रखते हुए बिजनेस का थ्री फंडामेंटल एलिमेंट्स होना चाहिए और बिजनेस को बिजनेस का ऑब्जेक्टिव ही होना चाहिए। देखिए, objective of corporate financial management should implement investment and financing decision जो कि शेयर होल्डर का को सेटिस्फाई करे और उनको ऑप्टिमम फाइनेंशियल पोजीशन दे। यानी ये याद नहीं करने से भी चलेगा। मतलब हमारा ऑब्जेक्टिव इतना ही है कि हम अपने जो भी पैसे उनसे इन्वेस्टर से ले रहे हैं वो ऐसी जगह में लगाए ताकि वहाँ से अच्छा रिटर्न्स मिले और रिस्क में नहीं। तो इसलिए आपका यहाँ पर मैंने पहले भी पढ़ाया था, बिजनेस, सारे बिजनेस के थ्री एसेंशियल एलिमेंट्स होते हैं। पहला क्लियर होना चाहिए स्ट्रेटेजी और रियलिस्टिक होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हवाबाजी वाली स्ट्रेटेजी बना दी है, वो स्ट्रेटेजी लगना चाहिए कि स्ट्रेटेजी ऐसी जो हम अचीव कर, जिसको हम अप्लाई करके अपना बिजनेस गोल्स को अचीव कर सकते हैं। रियलिस्टिक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। दूसरा फाइनेंशियल रिसोर्सेज। अब सिर्फ स्ट्रेटेजी होने से तो चलेगा नहीं, मैंने कहा ना धंधों में पैसों चाहिए, बिना पैसों के धंधों को नहीं। तो यहाँ पर आप ये समझ लीजिए स्ट्रेटेजी के साथ साथ पैसे होने पड़ेंगे। अब अंबानी जैसे के पास, उनके पास स्ट्रेटेजी हो तो वो आराम से पैसे भी लगा सकते हैं। हमारे पास क्या पता स्ट्रेटेजी पर पैसे नहीं है, पैसा होना पड़ेगा, फाइनेंशियल रिसोर्स होना पड़ेगा। सिर्फ फाइनेंशियल रिसोर्स होने से नहीं चलेगा। कई सारी कंपनी क्या करती है पता है, बड़े बड़े इन्वेस्टर से पैसे तो उठा लेती है पर उनका प्रॉपर इफेक्टिव फाइनेंशियल कंट्रोल नहीं होता है। वो बेवजह बेमतलब अनाप शनाप पैसे उड़ाते रहती है और पैसे उड़ा उड़ा के लास्ट में कंपनी को बर्बाद कर देती है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं, आप देखना बहुत सारे स्टार्टअप कंपनी उसमें पैसे डालने में भी रिस्क है। वो स्टार्टअप कंपनी क्या करती है, बाहर से पैसे बहुत मंगवा लेती है, बहुत उठा लेती है पैसे और बाद में उस पैसे को बर्बाद कर देती है। तो फाइनेंशियल रिसोर्स क्या पता आपको मिल जाए, फाइनेंशियल रिसोर्स से मिलने से नहीं चलेगा, फाइनेंशियल कंट्रोल भी होना चाहिए। मतलब पैसों को सही जगह में राइट टाइम में लगाना चाहिए, ऐसा नहीं कि पैसे तो बर्बाद करो, है ना। और सिस्टम होना चाहिए पूरा ताकि हम देख सके कि हाँ प्रॉपरली कहाँ से रिसोर्सेस आ रहे पैसे के, कहाँ पर यूटिलाइज हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है। तो financial resources, controls and system to see it through, और राइट मैनेजमेंट टीम होना बहुत जरूरी है। बेकार लोग होंगे तो फाइनेंशियल रिसोर्स को बर्बाद कर देंगे। राइट मैनेजमेंट टीम होनी चाहिए जो कि स्ट्रेटेजी और फाइनेंस दोनों को मिलन करा सके, है ना। क्योंकि दो चीज से पैसे, दो चीज से धंधा बनता है, वही पैसा और स्ट्रेटेजी। और ये करेगा कौन? एक राइट मैनेजमेंट टीम होगी जो इन दोनों को मिलन करा के धंधा बनाएगा। तो इसलिए strategy plus finance plus management ही फंडामेंटल्स ऑफ बिजनेस है, ये याद रख लीजिएगा अच्छे से, मैंने आपको समझा दिया। अब हम बात करेंगे function of strategic financial management और की डिसीजन फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी का, ये हम डिस्कस करेंगे। चलिए स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट के फंक्शंस पढ़ते हैं, दैट इज इन्वेस्टमेंट और फाइनेंशियल डिसीजन में जो भी हमारे इन्वेस्टमेंट फाइनेंशियल डिसीजन होगा उसमें हमारे क्या क्या फॉलोइंग फंक्शंस होंगे वो हमें देखना है। एकदम सिंपल आप देखिए, जैसे ऑब्वियस सी बात है कोई भी कंपनी जो है वो देखेगी डिफरेंट डिफरेंट कौन से कौन से इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी अलग अलग। अगर मान लीजिए मैं ऐसी कंपनी जो डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक मार्केट में पैसे लगाता हूँ तो मैं ये देखूंगा कि कौन सी कौन सी कंपनी में मैं पैसे लगा सकता हूँ, कहाँ कहाँ पर मेरा बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज है। मान लीजिए मैंने दस अलग अलग मैंने चुना, दस अलग अलग शेयर्स को मैंने चुना, इन दस जगह पे मैं पैसे लगा सकता हूँ। अब इसमें देखूंगा कि वो दस शेयर जो मैंने चुना जो बढ़िया है उसमें मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉफिट किस में मिलेगा। मान लीजिए जो दस शेयर्स मैंने चुना है उसमें से क्या पता मुझे लग रहा है कि पांच जो शेयर्स उसमें मुझे मैक्सिमम प्रॉफिट मिलेगा। तो मैंने क्या करना है, कंटिन्यूअली सर्च करना है बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज का। क्योंकि अगर हम मान लीजिए शेयर्स वगैरह में भी पैसे लगा रहे हैं तो आगे जाके अगर हमें देखेगा कि हाँ ये शेयर्स और अच्छा है तो अपने पोर्टफोलियो को थोड़ा बदली करेंगे, है ना। पुराने शेयर्स अगर एग्जिट मारना एग्जिट मारेंगे, नए शेयर्स वापस से इंक्लूड करेंगे। इसी वजह से लिखा हुआ कंटिन्यूअल सर्च। और अगर मान लीजिए हमारा बिजनेस है, हमें अलग अलग प्रोजेक्ट्स मिल रहे हैं, बहुत सारा प्रोजेक्ट्स मिल रहा है, पर हमारे पास तो लिमिटेड पैसा है। जैसे कि मान लो फॉर एग्जाम्पल मैं कॉन्ट्रैक्ट वगैरह लेता हूँ, पर मेरे पास पैसे लिमिटेड है, फंड्स लिमिटेड है, तो मुझे अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है, तो थोड़े ना मैं सारा कॉन्ट्रैक्ट ले लूंगा, मैं तो वही वही कॉन्ट्रैक्ट लेना चाहूंगा ना जो मुझे लगेगा। मतलब मैं देखूंगा सबसे पहले कौन से बढ़िया बढ़िया कॉन्ट्रैक्ट है, मुझे मिल तो बहुत सारे रहे, कॉन्ट्रैक्ट्स अच्छे, बड़ी बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट मिल रहे हैं, पर मैं देखूंगा बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी कौन सी, बेस्ट कौन से कौन से कॉन्ट्रैक्ट है। मैंने देखा ये सारे ही बेस्ट है, ठीक है, सारे ही बेस्ट है, उसमें से जो ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो वो प्रॉफिटेबल वाला निकाल लीजिए। अब आगे जाके हमारा कंटिन्यूअल ये सर्च चलते रहेगा, क्या पता आज कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी आपको नजर नहीं आ रहा, दो महीने के बाद नजर आ जाएगा, उसको भी तो ग्रैब करना है। तो कंटिन्यूअल सर्च चलेगा बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी। तो बहुत सारे मान लीजिए टेन अपॉर्चुनिटीज आपको नजर आ रही है, है ना, टेन इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज नजर आई आपको, उसमें से हमने सिलेक्ट किया selected five best profitable opportunity. अब जो हमने इस फाइव बेस्ट प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटी को सिलेक्ट किया है, अगर मान लीजिए हम शेयर मार्केट में पैसे लगा, तो हमें ये देखना होगा कि वो पांच शेयर में से कौन से शेयर में कितना कितना पैसा लगाया जाए। ऑप्टिमल मिक्स क्या होगा, that is determination of optimal mix of funds for the opportunity. तो जो अलग अलग अपॉर्चुनिटीज मिली आपको उसमें कितने पैसे लगाए, मान लीजिए टोटल फिफ्टी करोड़ है आपके पास पैसे लगाने के लिए, तो पांच में से आपने क्या किया, एक में लगाया फिफ्टीन सी आर, एक में लगाया ट्वेंटी फाइव सी आर, एक में लगाया एट सी आर, कितना हो गया थर्टी थ्री फोर्टी एट, एक में लगाया वन पॉइंट फाइव सी आर और एक में लगाया पॉइंट फाइव सी आर। इस तरीके से अपने पोर्टफोलियो टोटल आपका फिफ्टी सी आर हो गया, I think forty S fifty C R हो गया। तो आपका ऑप्टिमल मिक्स ऑफ फंड्स आपको डिटरमाइन करना है। फिर आपको आपने चलो आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया, प्रोजेक्ट में पैसे लगाए अलग अलग, कितने कितने पैसे लगाए, है ना, ठीक है, या फिर आपने शेयर्स में पैसे लगाए, जहां पर भी सारी चीजें कवर होगी यहाँ पर, है ना, क्योंकि आपका कंपनी कोई भी हो सकता है आपका। तो अब जो पैसे लगा दिए आपने, अब आप इंटरनल कंट्रोल का सिस्टम एस्टैब्लिश करोगे। इंटरनल कंट्रोल मतलब जो आपने इन्वेस्टमेंट किया है, अब आगे जाके इंटरनल कंट्रोल ऐसा हो कि आपके फंड्स के रिसोर्सेज के यूटिलाइज अच्छे से हो, है ना, आपकी स्ट्रेटेजी बेहतर हो, वो सारी चीज़ अच्छी हो। तो इसलिए उसके लिए क्या चाहिए, सिस्टम ऑफ इंटरनल कंट्रोल, है ना, ये आपने एस्टैब्लिश कर दिया, अब अपना धंधा चला रहे हो। अब टाइम टू टाइम आपको एनालिसिस करना कि क्या रिजल्ट मिला, जो हमने इन्वेस्टमेंट किया, इन्वेस्टमेंट के साथ साथ हमने इंटरनल कंट्रोल सिस्टम भी लगाया है ना, अब हम देखेंगे उसका क्या रिजल्ट मिला है, उस रिजल्ट को एनालाइज कीजिए। और फिर आगे अगर मान लीजिए मैंने बहुत सारे शेयर में पैसा लगाया, पांच अलग अलग शेयर्स में पैसा लगाया मैंने, तो मैं उसको रेगुलर एनालिसिस करूंगा और देखूंगा कि क्या मुझे अच्छा रिटर्न मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। अगर नहीं मिल रहा है तो मैं अपने पोर्टफोलियो को बदल दूंगा, मैं किसी किसी शेयर्स को बेच के दूसरा शेयर्स खरीदूंगा। तो analysis of results for future decision making, यानी फ्यूचर में डिसीजन आपने जो लिया, क्या पता वो अच्छा भी हो सकता है, क्या पता खराब भी हो सकता है, क्या पता ऐसा हो सकता है कि आपका पांच में से तीन प्रोजेक्ट आपका बेहतर है, दो प्रोजेक्ट आपका बेहतर नहीं है, तो ये दो प्रोजेक्ट को एग्जिट करके इसके सारे फंड जो है इस प्रोजेक्ट में लगा दीजिए। जैसे अगर मैं रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करूँ कि बहुत सारे अलग अलग बिजनेस है, है ना, तो वो अलग अलग बिजनेस में उन्होंने पैसे लगा के रखा है। फिर मैं अगर अपनी बात करूँ, मान लीजिए मैं चार सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ, चार अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ मैं, तो मैंने देखा दो सब्जेक्ट बहुत अच्छा काम कर रहा है, दो सब्जेक्ट अच्छा काम नहीं कर रहा, मेरा इतना नहीं चल रहा है, तो दो सब्जेक्ट में जो मैं रिसोर्सेज दे रहा हूँ, जो टाइम दे रहा हूँ, वो सब हटाओ, उसको खत्म करो और उसमें से निकाल के जो जहाँ जो चल रहा है उसमें फोकस करो। तो वही वाली बात यहाँ पर हो गई कि रिजल्ट को एनालाइज कीजिए फॉर फ्यूचर डिसीजन मेकिंग। तो अब आपको स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट का फंक्शन अब आपको समझ में आ गया। आप एक सीक्वेंस में क्रोनोलॉजी आप अगर आप समझ जाओगे, आप आराम से एग्जाम में लिख पाओगे। सबसे पहला क्या था कि हमें बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज का कंटिन्यूअली सर्च करते रहना चाहिए। कौन से best investment opportunities continually search करते रहो, और ये सर्च रुकेगा नहीं, हमेशा चलेगा आपका। और उसमें से डिटरमाइन करो, सिलेक्ट करो प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटीज। चलो पता चल गया चार पांच ये प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटीज है। अब देखो ऑप्टिमल मिक्स ऑफ फंड्स, इसमें कितना कितना पैसा लगाना। फिर आपका इंटरनल कंट्रोल सिस्टम एस्टेब्लिश कीजिए और बाद में आप एनालिसिस कीजिए और देखिए क्यों एनालिसिस करना, ताकि फ्यूचर में डिसीजन आपको क्या लेना चाहिए उस पर आपको मदद करेगा। यानी रिजल्ट्स को एनालाइज कीजिए, रिजल्ट्स को एनालाइज कीजिए। तो अब I think आप इसी तरीके से मेरे साथ एक बार आप बोलिए, मेरे साथ साथ रिपीट कीजिए आप, ठीक है, याद कराना, एग्जाम के लिए तैयार कराना। पहले क्या करेंगे, याद कीजिए, मेरे साथ साथ रिपीट कीजिए। अभी ये सोचिए फेस टू फेस बैठे हो। पहला वाला क्या, कंटिन्यूअली सर्च करेंगे बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी। ये सिलसिला चलते रहेगा। मान लीजिए अभी नए नए शेयर्स और आ जाएंगे मार्केट में, तो उसका भी तो सर्च चलते रहेगा। मान लीजिए आप बिजनेस करो तो आपको एक नया बिजनेस नजर आ गया। पहले अंबानी जी थोड़े ना पैसे नहीं कमाते थे, कमाते थे, उन्होंने कंटिन्यूअली सर्च किया तो उनको पता चला रिलायंस जियो खोल देते। तो वैसे आपका सर्च कंटिन्यूअल चलेगा, कंटिन्यूअली चलेगा, कंटिन्यूअली सर्च करते रहोगे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज के लिए। दूसरा, उसमें से जो सर्च आपका चल रहा है, आप सारा सर्च में सारा में पैसे थोड़ा लगा देंगे, हम देखेंगे अगर ये प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटी तो उसको ग्रैब करेंगे, प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटी को ग्रैब किया, अब उसमें पैसे लगाओ, पैसे या फिर आप नए से उठा के लगाओगे या दूसरे यूनिट को बंद करके लगाओगे, जो भी है, ऑप्टिमल मिक्स ऑफ फंड्स, पैसे। चौथा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम, और पांचवा रिजल्ट्स को एनालाइज करो फ्यूचर डिसीजन मेकिंग के लिए। I think अब इसके लिए निमोनिक्स की जरूरत नहीं है, अब ये डायरेक्टली जैसे मैंने समझाया उसी क्रोनोलॉजी में अपने आप याद होगा और अपने आप आप लिख पाओगे यहाँ पर। तो ये चीज हमने देखा। आप ये देखिए कैपिटल लिमिटिंग फैक्टर है। The strategic problem for financial management is how limited funds are allocated between alternative uses. क्योंकि फंड्स देखो सबके पास लिमिटेड रहते हैं, है ना, फंड्स लिमिटेड। अब अंबानी जी के पास जाओगे वही बोलेगा फंड्स और दे दो, मैं और पैसे बना लूंगा, और अपॉर्चुनिटीज है।
तो फंड्स लिमिटेड रहता है तो उसी लिमिटेड फंड्स को हमें अलग अलग जगह पे ऑल्टरनेटिव उसका यूज़ करने के बारे में सोचना चाहिए। अब इसी फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी में की डिसीजंस कहाँ का लेना चाहिए, जो भी हमारी फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी है कि ठीक है हम यहाँ यहाँ पैसे लगाएंगे, हमारा की डिसीजन क्या क्या है। पहला है फाइनेंसिंग डिसीजन। कोई भी कंपनी में आप जब फाइनेंसिंग करते हो तो उसका बहुत रास्ता होता है। इक्विटी के थ्रू पैसे उठा सकते हो, डेट के थ्रू पैसे उठा सकते हो, बैंक लोन वगैरह के थ्रू पैसे उठा सकते हो, बहुत सारा माध्यम है पैसा उठाने का। तो आपको ये डिसीजन लेना बहुत जरूरी है कि आपका इक्विटी कैपिटल और डेट कैपिटल दोनों रखना है कि सिर्फ इक्विटी कैपिटल में चलाना है, क्या चलाना है। क्योंकि डेट कैपिटल के फायदे हैं तो उसका नुकसान भी है। डेट कैपिटल का फायदा है लिमिटेड आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देना होता है। अगर आपको दिख रहा है कि आपकी कंपनी में पोटेंशियल है कि वो थर्टी परसेंट रिटर्न कमाएगी, पर आपको दिख रहा है डेट में तो सिर्फ टेन परसेंट देना पड़ेगा, तो डेट में पैसे उठाते हैं टेन परसेंट फिक्स देना पड़ेगा और कमाएंगे तुम थर्टी परसेंट, तो बढ़िया बढ़िया मजे ही मजे मजे ही मजे आप बोलोगे। लेकिन कई बार उल्टा भी पड़ जाता था। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आपकी कंपनी प्रॉफिट नहीं हो रही, प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पा रही, लेकिन आपको इंटरेस्ट तो देना ही पड़ेगा। इक्विटी में ऐसा नहीं, इक्विटी में प्रॉफिट जनरेट होने से उनको पैसे देते हैं, अदरवाइज नहीं देते, और उनका पैसा तो हम रिटेन भी कर सकते हैं, डिविडेंड ना दे तो। तो इसलिए आपका फाइनेंसिंग डिसीजन प्रॉपर लेना बहुत जरूरी है। आप ये देखो रिस्क कितना है डेट लेने पर, अगर रिस्क ज़्यादा नहीं तो आप डेट उठाओ, और डेट का मिक्स भी, डेट और इक्विटी कितना रखना चाहिए। जैसे नॉर्मली किसी किसी सेक्टर में टू इस टू वन आपका, उससे ज़्यादा डेट इक्विटी नहीं होना चाहिए, किसी में वन इस टू वन से ज़्यादा डेट इक्विटी नहीं होना चाहिए। वो अलग अलग इंडस्ट्री का अलग अलग नॉर्म्स है। तो यहाँ पर डेट इक्विटी कैपिटल का जो मिक्स है उससे रिगार्डिंग आपको डिसीजन लेना है, यानी mix of equity capital and debt capital. तो ये आपका फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी में की डिसीजंस आपको फाइनेंसिंग डिसीजन लेना होता है, और दूसरा इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना होता है आपको। इन्वेस्टमेंट डिसीजन का मतलब यही है, तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन मैंने पहले भी आपको बताया था कि वहां पैसे लगाते जो जहां पर प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटीज है, यानी जैसे हमने पहले देखा था ना कि बहुत सारे बेस्ट अलग अलग इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज होंगे, हम सब में थोड़े ना पैसे लगाएंगे, हम वो जगह पे पैसे लगाएंगे, उसमें से सेलेक्ट करेंगे जो बेस्ट प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटीज है। तो वही चीज यहाँ पर कहा गया कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन में आपके पास जबकि लिमिटेड फंड्स होगा तो आप उन्हीं जगह में पैसे लगाओगे जो आपके लिए प्रॉफिटेबल हो, है ना। तो उसका डिसीजन आपको लेना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट का डिसीजन लेना पड़ेगा कि कौन से प्रोजेक्ट में पैसे लगाए। अब ऐसा भी होता है कई बार कि मान लीजिए छोटे प्रोजेक्ट है और बड़ा प्रोजेक्ट है, छोटा प्रोजेक्ट क्या पता ज्यादा प्रॉफिट देगा पर वो लॉन्ग टर्म नहीं होगा सस्टेनेबल, क्योंकि छोटा प्रोजेक्ट है जल्दी खत्म हो जाएगा। पर एक तरफ बड़ा लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, वो भले थोड़ा सा कम प्रॉफिट दे पर लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है वो तो लंबे समय तक आपको प्रॉफिट देगा। तो हमें स्पेशली हमें क्या करना चाहिए, लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट में हमें पैसे लगाना चाहिए ताकि हमें सस्टेनेबल प्रॉफिट, सस्टेनेबल ग्रोथ मिलता जाए, यानी लॉन्ग टर्म तक प्रॉफिट कमाए, लॉन्ग टर्म तक हम ग्रोथ के बारे में सोचें। और दूसरी चीज एक और बात है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेते समय आपको रिस्क का भी ध्यान में रखना होता है, क्योंकि आपका जो भी प्रोजेक्ट्स होता है वहां पर अनसर्टेनिटी होती है। अनसर्टेनिटी मतलब वहां पर रिस्क होगा, तो उस रिस्क को भी आप बेहतर तरीके से एवेलुएट कर लीजिए कि आपका, ताकि रिटर्न मैक्सिमाइज हो और रिस्क कम हो आपका। तो वही चीज यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, since the future benefit associated with such projects are not known with certainty, certainty नहीं है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन में ऑब्वियसली रिस्क इन्वॉल्व होगा, तो आप वो रिस्क जो है रिटर्न और रिस्क दोनों को एवेल्युएट कर लीजिएगा उस प्रोजेक्ट का। तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन में हम यही करते हैं, किसी भी प्रोजेक्ट में पैसे लगाने से पहले हम बहुत सारी बातों को ध्यान में रखते हैं, क्या रिटर्न्स एक्सपेक्टेड है कि वो देगा, कितना उसमें रिस्क इन्वॉल्वमेंट है, है ना, ये सारी चीज़ हम देखेंगे, वो प्रॉफिटेबल रहेगा ना नहीं रहेगा, लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है या नहीं है, उन सबको ध्यान में रखते हुए इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो फाइनेंसिंग डिसीजन में पैसे कहाँ से लाने हैं, है ना, कितने कितने लाने, डेट इक्विटी वगैरह, है ना। इन्वेस्टमेंट डिसीजन में कहाँ पैसे लगाए, उस प्रोजेक्ट में रिस्क कितना है, रिटर्न कितना मिलेगा, है ना, लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है या नहीं है, तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेना हमारे लिए जरूरी है। फिर डिविडेंड डिसीजन भी बहुत जरूरी है। देखिए अब हमने मान लीजिए साल के एंड में हमने पैसे कमाए, तो जो पैसे कमाए उसमें से डिविडेंड पे आउट रेशियो कितना हो, रिटेंशन रेशियो कितना हो, क्योंकि अगर मान लीजिए आपको दिख रहा है कि फ्यूचर में आपका री इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है, तो ऑब्वियसली बात है आप डिविडेंड पे आउट रेशियो कम रखना चाहोगे, है ना, और वो जो पैसा कमाए उसको री इन्वेस्ट करके और कमाने की कोशिश करोगे, और शेयर होल्डर भी उस बात पे एग्री हो जाएंगे। तो वही चीज यहाँ पर बोला गया, सिंपल रखते हैं यहाँ पर, this decision determine the division यानी separation of earnings between payment to share holder and reinvestment in the company. Payment to share holder मतलब डिविडेंड पे आउट रेशियो और री इन्वेस्टमेंट इन द कंपनी मतलब रिटेंशन रेशियो हो गया यहाँ। तो ये डिविडेंड डिसीजन की बात कर रहा है। अब नेक्स्ट है पोर्टफोलियो डिसीजन। ये पोर्टफोलियो डिसीजन भी बहुत जरूरी चीज है। यहाँ पर हम पोर्टफोलियो के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। मैं आपको पोर्टफोलियो चैप्टर याद दिलाता हूँ। डेवलप्ड स्टॉक्स और स्टॉक्स ऑफ इकोनॉमी एक क्वेश्चन है आपका, एक मुझे पूरा अच्छे से याद नहीं आ रहा, एक क्वेश्चन है जहां पर हमने देखा कि मान लो फॉर एग्जाम्पल एक स्टॉक है जिसका रिटर्न टेन परसेंट है और रिस्क है मान लीजिए सिक्स परसेंट। अब मान लीजिए हम उस पर एक और, हम अपने पोर्टफोलियो में एक और स्टॉक्स को इंक्लूड करना चाहते हैं, एक और एक्स्ट्रा से स्टॉक्स को इंक्लूड करना चाहते हैं। तो हमने देखा कि एक और एक्स्ट्रा से अगर स्टॉक्स को हम इंक्लूड करें तो ऐसा सिचुएशन में मान लीजिए हमें देखा कि ट्वेल्व परसेंट हमें रिटर्न मिलेगा और मान लीजिए हमारा एट परसेंट रिस्क है। तो दो इंडिविजुअल स्टॉक्स के हिसाब से अगर आप इंडिविजुअल के हिसाब से देखोगे आपको रिटर्न अच्छा लगेगा, बट आपको ओवरऑल देखना है पोर्टफोलियो का। तो जो हम कोवेरियंस वगैरह करके जो पोर्टफोलियो का हम निकालते हैं ना, हम ये देखेंगे पोर्टफोलियो का एवरेज रिटर्न क्या है, पोर्टफोलियो का एवरेज रिस्क क्या है। मान लीजिए पोर्टफोलियो का आपका एवरेज रिटर्न जो भी आप पोर्टफोलियो बना रहे हो वो टेन पॉइंट फाइव परसेंट का रिटर्न है और रिस्क अगर आपका फाइव परसेंट हम बोलेंगे बढ़िया है, तो पहले तो हमारा टेन और सिक्स था, अभी टेन पॉइंट फाइव और फाइव है, तो अच्छी बात है। तो पोर्टफोलियो पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, इंडिविजुअल आइसोलेशन यानी इंडिविजुअली स्टॉक के पॉइंट ऑफ व्यू से मत देखो, वही बात यहां पर बोला गया है, यानी ओवरऑल परफॉर्मेंस को आप ध्यान में रखोगे। तो यहां पर this decision involve evaluation of investment based on their contribution to the aggregate performance of the entire corporation rather than on isolated characteristics. मतलब उस इंडिविजुअल प्रोजेक्ट के बारे में मत सोचिए। अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल आप एक बिजनेस हो, आप शेयर वेयर में इन्वेस्ट नहीं कर रहे, आप किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहते हो, अलग से नया प्रोजेक्ट है, तो अब उसका कंसेक्वेंसेस देख लीजिए कि उस प्रोजेक्ट में अगर हम पैसे लगाएंगे उससे ऐसा तो नहीं कि बाकी प्रोजेक्ट अफेक्ट हो जाएंगे या बाकी प्रोजेक्ट को सपोर्ट मिलेगा। अगर कोई ऐसा दो अलग अलग आपको प्रोजेक्ट दिख रहा है, एक प्रोजेक्ट ज्यादा प्रॉफिट देगा क्या पता, दूसरा प्रोजेक्ट क्या पता कम प्रॉफिट देगा, पर दूसरा प्रोजेक्ट जो है ना वो सिनर्जी बेनिफिट देगा, मतलब जो अदर प्रोजेक्ट्स है उसमें उसको हेल्प करेगा, सपोर्ट देगा, तो उससे ओवरऑल आपकी कंपनी ग्रो करेगी। तो हमें ऐसा बंदा चाहिए, जैसे अगर मैं मान लीजिए बहुत सारे स्टाफ को भी रखूं तो मैंने देखा एक बहुत टैलेंटेड बंदा है, बट वो टैलेंटेड बंदा होने के बावजूद भी वो टीम को स्पॉइल करेगा, मुझे ऐसा लग रहा है ना, वो पूरी टीम को, ऐसा हुआ था पहले, तो मुझे देखा कि पूरी टीम को वो स्पॉइल कर रहा है मतलब, तो मैं बोला नहीं चाहिए ऐसा स्मार्ट बंदा, तू हट वहां से, मुझे तेरे जैसा स्मार्ट बंदा नहीं चाहिए, मुझे तेरे से कम स्मार्ट बंदा चलेगा जो बाकी मेरी टीम है उनको सपोर्ट करे, ना कि वो टीम को स्पॉइल कर दे। वैसा बंदा हम सभी को नहीं चाहिए। तो वही बोला कि आइसोलेटेड कैरेक्टरिस्टिक्स को ध्यान में रखते हुए प्रोजेक्ट को मत चुनिए, आप पूरे company corporate point of view से आप प्रोजेक्ट को चुनिए, इसी को पोर्टफोलियो कहा जाता है। पोर्टफोलियो मतलब पूरा का पूरा एंटायर एंटायर कॉर्पोरेट, जिसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के पोर्टफोलियो होंगे, क्या पता। तो वही चीज यहाँ पर बोला गया जो मैंने समझा दिया, अब यहाँ पर वापस से रिपीट कर देना आप लोग के लिए, थोड़ी सी मेहनत कर रहा हूँ। This decision involve evaluation of investment, जो भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो प्रोजेक्ट में उसको एवाल्युएट कीजिए based on their contribution to the aggregate performance of the entire corporation, यानी पूरी कंपनी का एग्रीगेट परफॉर्मेंस जिसके अंदर सभी प्रोजेक्ट आ जाएंगे, है ना, उसके पूरे पूरे प्रोजेक्ट में यानी पूरा की पूरे एंटायर कॉर्पोरेशन में उसका क्या कंट्रीब्यूशन होगा वो ध्यान में रखिए। आइसोलेशन मतलब सिर्फ और सिर्फ वो प्रोजेक्ट कितना अच्छा वो ध्यान में मत रखिए, यानी टीम वर्क देखना होता है, पूरे के पूरे प्रोजेक्ट में क्या रोल रहेगा उस हिसाब से आप सिलेक्शन कीजिए। तो I think आपको ये बात क्लियर हो गई एकदम अच्छे से, है ना। तो मतलब हमें ऐसा चाहिए जो टीम वर्क करे, ना कि सिर्फ अपने बारे में सोचे। तो अब यहाँ पर चार की डिसीजन है जो कि फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी में फॉल करता है, जो हमें लेना होता है। कोई, कोई भी फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी में हमें चार डिसीजन लेना होता है। पहला फाइनेंसिंग डिसीजन, डेट और इक्विटी जो भी उसका मिक्स। दूसरा इन्वेस्टमेंट डिसीजन, है ना, कौन सा प्रॉफिटेबल है, रिस्क कितना है, रिटर्न कितना है, है ना, ये हो गया। तीसरा हमारा हो गया डिविडेंड हमें कितना देना चाहिए, कितना नहीं देना चाहिए, कितना री इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है। एंड चौथा पोर्टफोलियो डिसीजन, पूरा ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए वो प्रोजेक्ट कितना हेल्पफुल होगा, सिर्फ और सिर्फ वो पार्टिकुलर प्रोजेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से मत देखिए, उसी को हम पोर्टफोलियो डिसीजन बोलते हैं। तो अभी मैं आप नेक्स्ट आपका स्ट्रेटेजी डिफरेंट हायरार्की लेवल्स पढ़ाने से पहले मैं आपको अभी रिवाइज कराना चाहता हूँ। मैंने अभी तक आपको पढ़ाया क्या, मैंने ज़्यादा नहीं पढ़ाया, एक बार रिवाइज करूंगा सब याद आएगा। मैंने आपको एडवांस रोल ऑफ सीएफओ पढ़ाया। सीएफओ का पहले जैसे रोल था governance, compliance, controls, business ethics, है ना। अब उसके अलावा एडवांसमेंट आ चुका है, अब और चार रोल है सीएफओ का, जिसे हमने रैम्स बोला था, risk management, ESG financing, mergers, acquisition and corporate restructuring, supply chain management. ये हमने शॉर्टकट के साथ याद भी किया था। फिर strategic financial decision making framework के अंदर मैंने बोला कि एक बिजनेस का तीन एलिमेंट होता है, जो पुराना नाम था SFM, strategy, financial मैनेजमेंट, है ना, मैनेजमेंट टीम अच्छी होनी चाहिए, financial resources, financial control and system, clear and realistic strategy. तो ये तीन चीज मिला के धंधा बनता है, बिजनेस बनता है। अब हमने फंक्शंस पढ़ा था स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, एक तो फंक्शन पढ़ा था और दूसरा हमने पढ़ा था कि फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी लेते समय क्या क्या की डिसीजन है जो हमें ध्यान में रखना होता है, जो कि इंपॉर्टेंट होती है, ये डिसीजन में ध्यान रखना होता है। तो फंक्शंस तो मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया था, जहां पर मैंने आपको बोला था कि कंटिन्यूअली आप सर्च करोगे बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी, उसमें से एक प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटी को चुनोगे कौन से कौन से में लगाना है। फिर अब देखो कौन से कौन से, मान लीजिए दस बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी, तो उसमें से पांच प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटी आपने चुना जिसमें आप पैसे लगाओगे। अब उसमें कितने कितने पैसे लगाने, ऑप्टिमल मिक्स ऑफ फंड्स, ताकि आपका बेस्ट प्रॉफिट हो सके, है ना, बेस्ट रिजल्ट मिल सके। Establishment of system for internal control, और पांचवा रिजल्ट्स को एनालाइज कीजिए और फर्दर फ्यूचर डिसीजन मेकिंग में वो हेल्प करेगा। फिर की डिसीजन में मैंने आपको पढ़ाया था चार चीज की डिसीजन में, इसमें निमोनिक्स की जरूरत नहीं है। पहला फाइनेंसिंग डिसीजन, डेट और इक्विटी वाला वही, ये ऊपर वाला से थोड़ा बहुत रिपीट भी हो रहा है। इन्वेस्टमेंट डिसीजन, कहाँ पैसे लगाने है ना, रिस्क रिटर्न वगैरह को ध्यान में रखते हुए कहाँ पैसे लगाने हैं। तीसरा डिविडेंड, डिविडेंड डिसीजन, कितना डिविडेंड देना है, कितना री इन्वेस्ट करना है। चौथा है पोर्टफोलियो डिसीजन, पूरा पोर्टफोलियो यानी पूरा कॉर्पोरेट पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए वो प्रोजेक्ट हेल्पफुल है या नहीं है, ना कि सिर्फ आइसोलेटेड प्रोजेक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से आप सोचोगे। तो इतना तक आपको मैंने समझा भी दिया, याद भी करा दिया, आई थिंक आपको एकदम अच्छे से क्लियर भी हो चुका है। अब हम बात करेंगे पॉइंट नंबर थ्री, that is, जैसे हमने दो चीज पढ़ ली यहाँ पर, एडवांस रोल ऑफ सीएफओ पढ़ लिया, strategic financial decision making framework पढ़ा जिसमें हमने पढ़ा था फंक्शन ऑफ एसएफएम बोल सकते हैं, स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट, और की डिसीजन हमने पढ़ा। और चार टॉपिक पेंडिंग है हमारे, तो अभी हम पढ़ेंगे strategy at different hierarchy levels हम पढ़ेंगे। चलिए, तो देखिए हायरार्की लेवल में तीन स्ट्रेटेजी होती है, corporate level strategy, business unit level strategy, functional level strategy. तो इन तीनों को हमें अच्छे से समझना है। चलिए वन बाई वन अब हम समझते हैं corporate level strategy, business unit level strategy, functional level strategy क्या चीज है। अब ये समझ लीजिए, अभी भी मैं स्ट्रेटेजी पढ़ा रहा हूँ, बस मैं अभी ये पढ़ा रहा हूँ कि अलग-अलग हायरार्की होती है, अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग प्रकार की स्ट्रेटेजी होती है। यानी हम स्ट्रेटेजी पढ़ रहे हैं डिफरेंट हायरार्की लेवल्स, यानी टॉप लेवल की जो स्ट्रेटेजी होती है उसे हम कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी कहते हैं, मिड लेवल वाली को बिजनेस यूनिट लेवल स्ट्रेटेजी कहते हैं, और लोअर लेवल पे जो फंक्शनल लेवल पे होती है, जो ऑपरेशनल लेवल पे होती है, उसे हम फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी कहते हैं। ये ध्यान दीजिए, यहाँ पर भी अगर मैंने पिक्चर बनाया corporate level strategy, business unit strategy, और ये एक साथ ही आ जाता है, फंक्शनल एंड ऑपरेशनल स्ट्रेटेजी एक साथ आप बोल सकते हो, ये दोनों एक ही है। तो यहाँ पर बेसिकली ये जो स्ट्रेटेजी है इसका एग्जाम्पल के साथ मैं आपको समझाता हूँ। जैसे हमारे अंबानी जी हो गए, मुकेश अंबानी जी हो गए। अब मुकेश अंबानी जी ने क्या किया, अपने बड़े बड़े जो सीईओ वगैरह है, जो टॉप लेवल मैनेजमेंट है, है ना, जो टॉप लेवल डायरेक्टर्स वगैरह मैनेजमेंट, उनको बुलाया और उनको बुला के बोला, कुछ साल पहले की बात है जब जियो था ही नहीं, तो उनको बुला के बोला कि देखो अभी तो एयरटेल जो है बहुत अच्छा काम कर रहा है, इधर वोडाफोन भी अच्छा कर रहा है, इधर आइडिया है, एयरसेल, इन लोग कर रहे हैं, पर इन लोग है ना उन लोग जो काम कर रहे हैं, हम हमारे पास ऐसी एक स्ट्रेटेजी है, हम एक ऐसी स्ट्रेटेजी लगा देंगे, पहले छः महीना देंगे पूरा फ्री, पूरा फ्री देंगे हम टेलीकम्युनिकेशन में पूरा फ्री देंगे छः महीने तक, और है ना उसके बाद हम प्लान लेके आएंगे पाँच सौ रुपये का, छः सौ रुपये का हम प्लान लेके आएंगे, फिक्स प्लान लेके आएंगे, और फिर बाद में हम पूरा मार्केट को अकेला कैप्चर कैप्चर कर लेंगे, ये एयरटेल फेयरटेल सब साइड में हो जाएंगे मतलब, और पैसा ही पैसा होगा हमारे पास। तो ये सारा डिस्कशन किया मतलब, तो सूटेबल तो लगा है ना। और जैसे अंबानी जी ने ये बात बोली कि देखो ये चीज़ ऐसा हम कर सकते हैं, बताओ आपको क्या लगता है सूटेबल है, ऐसा करने से क्या हम अपना गोल्स को अचीव कर सकते हैं, जो हम मतलब गोल्स के हमें बहुत पैसा चाहिए, मतलब कि इंडिया का नहीं पूरे वर्ल्ड का नंबर वन मुझे अमीर ज़्यादा बनना है। अंबानी जी ने ऐसा कहा कि पैसा ही पैसा होगा बस मतलब। तो सभी ने एग्री भी किया, बोला हाँ सूटेबल तो है, ऐसा करा तो जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर दिख तो रहा है सूटेबल और यहाँ पर अंबानी जी की औकात भी है, वो पैसा इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं शुरुआत में, तो ऐसा अगर कुछ स्ट्रेटेजी आता है तो मार्केट को हिला के रख देगा। तो बोला हाँ ये सूटेबल तो है। अब एक और चीज़ अब डायरेक्टर बोलेंगे क्या ये फीसिबल है? फीसिबल मतलब जो भी नेसेसरी रिसोर्सेज वगैरह में चाहिए अलग अलग डिपार्टमेंट में, है ना, इंजीनियरिंग लेवल पे, फाइनेंस लेवल पे, अलग अलग लेवल पे हमें जो रिसोर्सेज चाहिएगा, क्या ये पॉसिबल है? अंबानी जी ने कहा टेंशन ना लो, मेरे बड़े बड़े कॉन्टैक्ट्स है, वो सारी चीज़ें हम लोग कर लेंगे आराम से। बोले ये सारी चीज़ें भी हो जाएगी, कोई टेंशन की बात नहीं है। और फिर बाद में फाइनली आता है कि क्या शेयर होल्डर्स को मना सकते हैं, क्योंकि share holders are the owners of the company. तो अंबानी बोले यार मैं खुद मालिक हूँ सेवेंटी परसेंट का सिक्सटी परसेंट का मजाक कर रहा हूँ, मतलब मैं खुद मालिक हूँ, बाकी मना लेंगे मतलब। तो ये कॉर्पोरेट लेवल में क्या स्ट्रेटेजी डिस्कस की गई कि हम एक नया बिजनेस का इंट्रोडक्शन कर रहे हैं, हम हमारे पोर्टफोलियो बिजनेस पे नया बिजनेस का एड ऑन कर रहे हैं। जैसे अंबानी जी का जो रिलायंस का बिजनेस है उसमें बहुत सारे अलग अलग लाइन ऑफ बिजनेस है, जैसे पेट्रोकेमिकल है, रिफाइनिंग है, है ना, डिजिटल बिजनेस है, और ऑयल एंड गैस का बिजनेस है, बहुत सारे अलग अलग बिजनेस है। तो वो अब क्या कर रहे हैं कि इतने सारे बिजनेस के जो पोर्टफोलियो उनका, उसमें एक और नया बिजनेस ऐड करने की बात कर रहे हैं, या मान लीजिए कोई मर्जर्स वगैरह की बात कर रहे होंगे। तो ये सब जो ये कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी होती है, यहाँ पर अंबानी जी पता है किससे फाइट कर रहे हैं, किसके साथ कंपटीशन कर रहे हैं? यहाँ पर अंबानी जी अडानी के साथ कंपटीशन कर रहे हैं, यहाँ पर अंबानी जी टाटा के साथ कंपटीशन कर रहे हैं, यहाँ पर अंबानी जी मान लो एप्पल से एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मतलब बड़े बड़े लोगों से पूरे बिजनेस लेवल में जो बड़े बड़े बिजनेस है उनके साथ कंपटीशन चल रहा है, कॉर्पोरेट लेवल में कंपटीशन चल रहा है। यहाँ पर अंबानी जी सिर्फ एक जियो को उतना फोकस नहीं दे रहे, अंबानी का बहुत सारा बिजनेस है, वो पूरा ऐसे होल देख रहे हैं, ऐसे होल, उसको हम कहते हैं कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी। मैं एक एक करके बाकी सब समझाऊंगा। तो अब समझ में तो आया, कुछ तो फीलिंग आ रही है कि हाँ सर कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी समझ में तो आ रही है। टॉप लेवल स्ट्रेटेजी जहां पर कंपटीशन भी किसके साथ हो रहा है, अदर बिजनेसेस जैसे कि अडानी हो गया, टाटा हो गया, इन लोग के साथ कंपटीशन चल रहा है। तो देखिए यहां पर लिखा हुआ है corporate level strategy fundamentally is concerned with selection of business in which a company should compete. कौन से बिजनेस के साथ कंपीट करेगा, जैसे अडानी।
कंपीट किसके साथ कर रहे हैं, यहाँ नहीं कंपीट लिखता हूँ, अडानी हो गया, टाटा हो गया, इनके साथ कंपटीशन चल रहा है। And with the development and coordination of that portfolio business. तो कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी जो है ना, वो ऐसी स्ट्रेटेजी जिसमें तीन सवालों का जवाब होना चाहिए। कौन से कौन से तीन सवाल है? सुइटेबिलिटी, फिजिबिलिटी, एक्सेप्टेबिलिटी। मैंने ऑलरेडी अपने एग्जाम्पल में समझाया था। जैसे मैंने कहा था ना कि अंबानी जी ने बोला कि हम नया जियो का बिजनेस स्टार्ट करेंगे, ऐसे ऐसे फ्री में देंगे, सारी चीजें हम करेंगे और बाद में फिर हम नया प्लान लेके आएंगे और फिर बाद में पैसा ही पैसा होगा। तो ये क्या सुइटेबल है? तो सबने बोला हाँ सुइटेबल तो है, इससे हम पैसा बना सकते हैं। तो यानी सुइटेबिलिटी का मतलब क्या, whether the strategy would work for the accomplishment of common objective of the company. और कॉमन ऑब्जेक्टिव क्या अंबानी जी का, मान लो पैसा ही पैसा है ना, वर्ल्ड का सबसे पैसा वाला आदमी बनना, तो ये कॉमन ऑब्जेक्टिव अचीव हो सकता है, सुइटेबिलिटी तो है। अब फीसेबिलिटी भी देखते हैं कि जो हमने आइडिया सोचा है, जो हमने स्ट्रेटेजी सोचा है, क्या उसे हम इंप्लीमेंट कर पाएंगे successfully, that is what feasibility. मतलब उसके लिए जो जो हमें रिसोर्सेज चाहिए, क्या वो सारे रिसोर्सेज हमारे पास हैं जिसके जरिए जो हमने आइडिया सोचा है उसको हम इंप्लीमेंट कर सके, उसे हम फिजिबिलिटी कहते हैं। मतलब रिसोर्सेज चाहिए, determines the kind and number of resources required to formulate and implement the strategy. यानी रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी है या नहीं है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम जो बिजनेस सोच रहे हैं उसके लिए हमें चांद तारे तोड़ के लाने पड़ेंगे, वो तो लाना पॉसिबल ही नहीं, मतलब वो फिजिबल नहीं है। अब जैसे अंबानी जी ने बोला कि हम एक काम करेंगे, हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टेक्नोलॉजी लेके आएंगे और वो टेक्नोलॉजी में हम क्या करेंगे, घर घर में रोबोट पहुंचाएंगे। तो वहां पर घर में फिर काम वाली बाई रखने की जरूरत नहीं, एक रोबोट होगा, वो रोबोट ही सारा काम करके देगी, ऐसा अंबानी जी ने कहा। तो अंबानी जी ने बोला सुटेबल है क्या? बोला सुटेबल तो है, वंस ऐसा टेक्नोलॉजी आ गया तो हर घर वाले एक एक रोबोट खरीद लेंगे, अगर वो प्राइस रेंज वगैरह सही बैठा तो बोला सूटेबल तो, और फिर होगा, फिर अंबानी जी बोलेंगे पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा होगा फिर, है ना। तो सूटेबिलिटी तो है। फिर बात आती है फिजिबिलिटी की, तो फिजिबिलिटी में अटक गए, बोले जो जो रिसोर्सेज चाहिएगा वो फिलहाल एज ऑफ now उतना अवेलेबल नहीं है। जो रिसोर्सेज यानी जो जिस लेवल की टेक्नोलॉजी चाहिएगी उस तरह का रोबोट्स बनाने का, वो फिल्मों में पॉसिबल है, रियल लाइफ में फिजिबल नहीं है। तो यहाँ पर आके शायद वो अटक जाए। लेकिन अगर वो बोले फिजिबल भी है और वो अपने शेयर होल्डर को मना भी ले तो ठीक है, आप स्टार्ट कीजिए, पैसा ही पैसा होगा। तो इसलिए यहाँ पर देखिए सुटेबिलिटी का मतलब ये है कि जो हम एक गोल लेके हम चलते हैं कि हमें ये चाहिए, हमें पैसा चाहिए, फेम चाहिए, क्या चाहिए, वो गोल लेके हम चलते हैं, वो गोल क्या हम अचीव कर पाएंगे जो हम स्ट्रेटेजी सोच रहे हैं, उसको हम सुटेबिलिटी कहते हैं। फिजिबिलिटी मतलब हमें जो जो रिसोर्सेज चाहिए क्या उसकी अवेलेबिलिटी है, वो फिजिबिलिटी हो गया। एंड तीसरा एक्सेप्टेबिलिटी मतलब जो भी स्टेक होल्डर्स है, है ना, जो स्टेक होल्डर्स हो गए उनका मतलब वो मानेंगे, वो एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे।
It is concern with the stakeholder satisfaction and can be financial and non financial. मतलब जो स्टेक होल्डर्स हो गए उनकी क्या नीड है, फाइनेंशियल नीड है, पैसे कमाने, यूजुअली फाइनेंशियल नीड है, तो वो अचीव होगी कि नहीं होगी। तो एक्सेप्टेबल, एक्सेप्टेबिलिटी मतलब शेयर होल्डर्स का कंफर्मेशन, स्टेक होल्डर्स का कंफर्मेशन, यानी जो भी स्टेक होल्डर्स हमारे रहेंगे वो एक्सेप्टेबल, एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे। तो कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी में आपको क्या समझना है, तीन सवालों के जवाब, सुइटेबिलिटी, फिजिबिलिटी और एक्सेप्टेबिलिटी। I think अब आपको समझ में आ गया कि कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी में बड़े-बड़े डिसीजन लिए जाते हैं रिगार्डिंग, मान लीजिए अब मर्जर्स का डिसीजन लिया जा रहा है कि हम इस कंपनी को एक्वायर कर लेते हैं तो हम बहुत बड़ा बिजनेस को फैला सकेंगे, है ना, वो सब बातें चल रही है। तो वो टॉप लेवल मैनेजमेंट करता है discussion, that is corporate level strategy. तो I think corporate level strategy आपने समझ लिया है। पहला लाइन अगर आप चाहो तो याद कर लेना, अदरवाइज बना के लिख लेना, बाकी ये तीन पॉइंट तो मैंने आपको एकदम अच्छे से समझा दिया। अब बिजनेस यूनिट लेवल स्ट्रेटेजी क्या होती है? जैसे बिजनेस यूनिट लेवल स्ट्रेटेजी, जैसे कि अगर मैं बात करूँ रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, इसके अंदर बहुत सारे अलग-अलग बिजनेस है, जैसे डिजिटल बिजनेस है, ऑयल एंड गैस का बिजनेस है, ठीक है, और भी बिजनेस है बहुत सारा, पेट्रोकेमिकल बिजनेस है, रिफाइनिंग का बिजनेस है, और भी फाइनेंशियल सर्विसेज का भी बिजनेस पहले था। इतने सारे बिजनेस हैं। तो ये सारे बिजनेस यूनिट हो गए। तो जब कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी की बात होती है तो वो ऐसे होल सभी को देखता है, वो कॉर्पोरेट में जो स्ट्रेटेजी चलती है वो सभी को ऐसे होल देखा जाता है। But business unit level strategy में डिजिटल बिजनेस के जो हो गए, जो डिजिटल बिजनेस के जो मान लीजिए टॉप मैनेजमेंट हो गए, जो सिर्फ डिजिटल बिजनेस को ध्यान में रखते हैं, अब इन लोगों को इन सबसे मतलब नहीं है। जो डिजिटल बिजनेस के टॉप मैनेजमेंट हो गए उनको सिर्फ डिजिटल बिजनेस से मतलब है। तो वो क्या करेंगे, जो भी अदर डिजिटल बिजनेस के कंपटीटर्स हैं उनके साथ कंपीट करेंगे। वो उनको मतलब ही नहीं है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड से, उनको मतलब ही नहीं बाकी डिपार्टमेंट से, ये वन ऑफ द डिपार्टमेंट हो गया। तो ये ऐसे सिंगल डिजिटल बिजनेस को देखिए, ये एक सिंगल प्रॉफिट सेंटर है। यहाँ पर इसको बढ़ाया जाएगा बिजनेस को तो प्रॉफिट होगा, इसको अलग से बढ़ाए तो प्रॉफिट होगा। तो ये one of the profit centre है। तो डिजिटल बिजनेस वाले जो मैनेजमेंट है, टॉप मैनेजमेंट, उनको बाकी डिपार्टमेंट से कोई मतलब नहीं। वो ये देखेंगे कि डिजिटल बिजनेस वाले कि हमारा कंपटीटर कौन, वो कंपटीटर क्या प्राइसिंग रख रहे हैं, वो क्या quality of products and services deliver कर रहे हैं, उनमें क्या कमियां है जिसको हम पूरा कर सकते हैं, हमारे अंदर क्या कमियां है जिसे हम ठीक कर सकते हैं, इंप्रूव कर सकते हैं, वो सारा डिसीजन लेंगे यूनिट लेवल पे। इसलिए यहाँ पर लिखा है बिजनेस यूनिट लेवल स्ट्रेटेजी, यानी ये पूरा कंपनी लेवल पे डिसीजन नहीं ले रहे, ये कंपनी लेवल में स्ट्रेटेजी नहीं बना रहे, corporate level strategy company level strategy हो गए और ये बिजनेस यूनिट लेवल स्ट्रेटेजी हो गए। जैसे यहाँ पर कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी में बोला जाएगा रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, यानी एज ए होल कंपनी की स्ट्रेटेजी, पूरी कंपनी की स्ट्रेटेजी होगी। बिजनेस यूनिट लेवल में आपका one business, one single business unit strategy होगी, है ना, एक सिंगल, यानी डिजिटल बिजनेस के मैनेजमेंट जो होंगे, जो वो डिसीजन लेंगे रिगार्डिंग डिजिटल बिजनेस, उसे बिजनेस यूनिट लेवल स्ट्रेटेजी कहा जाएगा। और ये क्या करेंगे, ये आगे जाके वही कंपनी को बताएंगे, यानी ये सब के सब कॉर्पोरेट लेवल के पर्सनल को रिपोर्ट करेंगे, अपनी अपनी प्रॉब्लम्स, अपनी अपनी सारी चीज़ें बताएंगे और ऐसे होल कॉर्पोरेट लेवल में वो स्ट्रेटेजी डिसीजन लेंगे। और ये मतलब डिजिटल बिजनेस सिर्फ अपने बारे में सोचेगा, ऑयल एंड गैस सिर्फ अपने बारे में सोचेगा, अपने कंपटीटर के साथ फाइट करेगा, ये पेट्रोकेमिकल अपने कंपटीटर के साथ फाइट करेगा, रिफाइनिंग वाले अपने कंपटीटर के साथ फाइट करेंगे, फाइनेंशियल सर्विसेज वाले अपने कंपटीटर के साथ फाइट करेंगे। एग्जाम्पल एक और चीज़ देखता हूँ, जैसे मान लीजिए मोदी जी हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं, तो उनका कंपटीशन क्या बाकी मिनिस्टर से होगा इंडिया का? नहीं, उनका कंपटीशन किससे होगा? बाहर के जो मिनिस्टर्स हो गए, यूएस के मिनिस्टर, जो बाइडेन हो गया है ना, पुतिन हो गया रसिया का, उन लोगों के साथ उनका चलेगा कॉर्पोरेट लेवल, बड़े लेवल है ना। लेकिन वही अगर हम सीएम की बात करें, जैसे मान लीजिए अरविंद केजरीवाल जी हो गए, इधर हमारे हिमंत बिस्वा शर्मा हो गए, इन लोग हो गए, इनका आपस में सब सीएम सीएम आपस में यूनिट लेवल हो गया, इनका यूनिट लेवल स्ट्रेटेजी हो गया। समझ में आ रहा है? तो कैसे भी करके बस मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप देखिए यहाँ पर एक ही लाइन में आपको अंडरलाइन करूंगा, बिजनेस यूनिट लेवल स्ट्रेटेजी में strategic business unit may be any profit centre, कोई एक डिपार्टमेंट जो प्रॉफिट अर्न करता हो, एक कोई any profit centre that can be planned independently from the other business unit of a corporation. यानी ये अदर बिजनेस यूनिट को ध्यान में नहीं रखेगा, इंडिपेंडेंटली ये प्लानिंग करेगा और अपने धंधे को आगे बढ़ाने की कोशिश करेगा। तो कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी समझ में आ गया। याद करने के लिए तीन पॉइंट है, suitability, feasibility, acceptability. Business unit level strategy एक ही पॉइंट बस आपको ये याद करना है, बाकी मैंने आपको समझा दिया। फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी में क्या होता है, जो आपका फंक्शनल लेवल यानी डे टू डे ऑपरेशंस की बात हो गई। यहाँ पर, यहाँ पर आप देखिए ये ऑपरेटिंग डिवीजन एंड डिपार्टमेंट का फंक्शनल लेवल हो गया।
अब जो डिजिटल बिजनेस वाले जो है, इनके डिजिटल बिजनेस के अंदर देखिए ऑपरेशंस भी होगा, मैन्युफैक्चरिंग भी होगा, मार्केटिंग भी होगा, है ना, ह्यूमन रिसोर्स सब कुछ ही तो होगा। तो इसके अंदर अब नीचे जाके जो ऑपरेशनल लेवल की स्ट्रेटेजी होगी वो लोग कौन लेंगे, फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी, यानी वो मिडिल या फिर लो मैनेजमेंट बोल सकते हो। उन लोग ये डिसीजन लेंगे आर एन डी में क्या करना है, ऑपरेशन में क्या करना है, अलग अलग मैनेजमेंट होगा जो सिर्फ आर एन डी के बारे में सोचेगा, है ना, वो भी किसका, डिजिटल बिजनेस का, और किसी का नहीं। डिजिटल बिजनेस का आर एन डी करेगा, डिजिटल बिजनेस का ऑपरेशन करना, डिजिटल बिजनेस का कोई मैन्युफैक्चरिंग है तो मैन्युफैक्चरिंग, उसका मार्केटिंग तो मार्केटिंग, फाइनेंस तो फाइनेंस या ह्यूमन रिसोर्स। तो फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजीज ये सब होगी, R and D, operation, manufacturing, marketing, finance and human resource. I think आपको समझ में आ गया। और यहाँ पर एक और लाइन मैं आपको याद करा देता हूँ। यहाँ पर क्या होता है कि ये जो एकदम लो लेवल वाले हो गए ना, ये इन्फॉर्मेशन देते हैं, ये लो लेवल पे रहते हैं, तो जो कस्टमर का फीडबैक फीडबैक वगैरह जो भी इनको मिल रहा है, अच्छा बुरा, ये सब चीज़ों की रिपोर्टिंग ये किसको करते हैं पता है, बिजनेस यूनिट लेवल और कॉर्पोरेट लेवल को रिपोर्ट करते हैं। मतलब फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी वाले इन लोग क्या करते हैं, एकदम ग्राउंड लेवल पे रहते हैं और इन लोग कस्टमर का फीडबैक वगैरह जो भी आता है वो सारी चीज़ें बिजनेस यूनिट लेवल और या फिर जरूरत पड़े तो कॉर्पोरेट लेवल को ये रिपोर्टिंग करते हैं और फिर accordingly corporate level business unit level को जो भी डिसीजन लेना होता है अपने अपने एरिया में वो उस हिसाब से डिसीजन लेते हैं। चलिए, तो जो जरूरी चीज़ें मैंने आपको अंडरलाइन करा दिया, बाकी आप चाहो तो पढ़ सकते हो, जस्ट रीड कर सकते हो, जरूरत नहीं, बाकी मैंने हाईलाइट करा दिया जो जो जरूरी चीज़ है। तो अब आई थिंक आपको ये समझ में आ गया लेवल्स ऑफ स्ट्रेटेजी में। कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी एकदम टॉप लेवल स्ट्रेटेजी हो गई है ना, जिसके अंदर तीन पॉइंट याद रखना है। फिजिबिलिटी, सबसे पहले क्या था, सूटेबिलिटी, फिर फिजिबिलिटी, फिर एक्सेप्टेबिलिटी। फिर बिजनेस यूनिट लेवल स्ट्रेटेजी मैंने आपको समझा दिया, कोई भी प्रॉफिट सेंटर जो इंडिपेंडेंटली स्ट्रेटेजी बना रहा हो, प्लानिंग कर रहा हो, अदर यूनिट्स को छोड़ दो। एंड फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी में जैसे आर एन डी हो गया, फाइनेंस हो गया, ह्यूमन रिसोर्स हो गया, मार्केटिंग, मैन्युफैक्चरिंग, ये सब जो लो लेवल के हो गए स्ट्रेटेजी। तो आई थिंक आपको ये पूरा समझ में आ गया। अब हायर के आपका एग्जाम में आएगा तो आप आराम से कॉर्पोरेट बिजनेस और फंक्शनल लेवल स्ट्रेटेजी आराम से आप लिख के आ जाओगे, हल्का फुल्का याद कर लीजिएगा जरूरत पड़े तो। अब हम बात करेंगे फाइनेंशियल प्लानिंग की। ऑब्वियसली बात है, किसी भी प्लानिंग का, बिजनेस प्लानिंग में फाइनेंशियल प्लानिंग बैकबोन होता है उसका, क्योंकि फाइनेंशियल प्लानिंग करना बहुत जरूरी है, अदरवाइज आप अपना धंधा को सस्टेन नहीं कर पाओगे लॉन्ग टर्म तक। फाइनेंशियल प्लानिंग बहुत जरूरी, इसके तीन मेजर कंपोनेंट्स है जो आपको ध्यान में रखना है, financial resources, financial tools and financial goals था, आई थिंक, या फाइनेंशियल गोल्स था। तो इसका क्या इंटर रिलेशन है, मतलब financial planning is equivalent to what, financial resource, financial tools, financial goals. मैंने और आईसीए का मटेरियल में भी कुछ खास लिखा हुआ नहीं है, आपको ज़्यादा जरूरत पड़े तो तीनों का चैट जीपीटी में देख लीजिएगा क्या मीनिंग है। बाकी मैं आपको अभी वन बाय वन समझा भी देता हूँ। देखिए फाइनेंशियल रिसोर्सेज क्या हो गया, फाइनेंशियल रिसोर्सेज मतलब हम बोल सकते हैं कैश एंड बैंक बैलेंस।
ठीक है, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गया जिनसे हम लोन ले सकते हैं, बैंक्स हो गया जिससे हम पैसे उठा सकते हैं, ठीक है, और जो इन जो इन्वेस्टर्स हो गए जिससे हम पैसे ले सकते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में आ जाएगा वो सारा चीज़। ये सब आपके फाइनेंशियल रिसोर्स हो गए। बाकी एक्स्ट्रा हम कार्ड्स एटसेट्रा भी बोल सकते हैं, क्रेडिट कार्ड्स वगैरह एटसेट्रा, है ना। तो ये सब फाइनेंशियल रिसोर्स हो गया। इसके अलावा और भी चीज़ें हो सकती है, जो भी एसेट्स वगैरह है, फिजिकल एसेट्स वगैरह, ये सब फाइनेंशियल रिसोर्सेज में आ जाएगा, है ना। तो आपका फाइनेंशियल प्लानिंग का तीन कंपोनेंट होता है। और अगर मान लीजिए इंडिविजुअल होगा तो इंडिविजुअल के लिए वो सब भी आ जाएगा, जैसे उनका जो पेंशन वगैरह सब स्कीम रहता है ना, ग्रेचुटी पेंशन ये सब का स्कीम रहता है, तो वो भी कवर हो जाता है, क्योंकि उनका वो भी one of the financial resource है। तो ये फाइनेंशियल रिसोर्स हो गया आपका, ठीक है। तो I think अब आपको ये समझ में आ रहा है कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज क्या चीज़ है। कैश मतलब समझ में आ रहा है ना, रिसोर्सेज मतलब किसी भी प्रकार का जो कैश, बैंक बैलेंस वगैरह ये सब रिसोर्सेज हो गया। फाइनेंशियल टूल्स क्या चीज़ हो गए? फाइनेंशियल टूल्स मतलब जो मैनेजमेंट करने वाले, जैसे मैनेजमेंट एप्लीकेशन आता है ना, कैश मैनेजमेंट एप्लीकेशन वगैरह, ये सब फाइनेंशियल टूल्स में आता है। कैश मैनेजमेंट एप्लीकेशन वगैरह बोल सकते हो, और भी अलग-अलग प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपका कैश को मैनेज करते हैं, जो फाइनेंशियल सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं, वो हो गया फाइनेंशियल टूल्स। टूल्स मतलब फाइनेंसिंग को मैनेज करना, वो फाइनेंशियल टूल्स, यानी फाइनेंशियल रिसोर्सेज, फिर फाइनेंशियल टूल्स, और लास्ट में फाइनल फाइनली हमारा फाइनेंशियल गोल्स हो गए। फाइनेंशियल गोल्स हमारा क्या हो सकता है? टू परचेज ए हाउस, लिखा हुआ है आपकी बुक में लिखा हुआ है, और ए सुपर कार, ये हमारा फाइनेंशियल गोल्स हो सकता है। मैंने नहीं लिखा यहाँ पर, बट आपका जो मेन स्टडी मटेरियल है वहाँ पर लिखा हुआ है, तो मैं यहीं लिख दे रहा हूँ ना, ज़रूरत नहीं है। या फिर टू बी ए बिलियनियर, है ना, कुछ भी हो सकता है आपका फाइनेंशियल गोल्स, मतलब समाज सेवा भी हो सकता है फाइनेंशियल गोल्स, कुछ भी। फाइनेंशियल गोल्स फिर नहीं आएगा, वो गोल हो जाएगा। फाइनेंशियल गोल्स में फाइनेंस रिलेटेड वही, आपको घर खरीदना है, गाड़ी खरीदना है, आपको बहुत पैसा वाला आदमी बनना है, डेट is आपका फाइनेंशियल गोल्स है। फाइनेंशियल रिसोर्सेज कहाँ कहाँ से आप पैसे इकट्ठे कर सकते हो, खुद के पैसे, बैंक से पैसे उधार लोगे, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से पैसे उधार लोगे, और फाइनेंशियल टूल्स मतलब मैनेज करना, पैसों का मैनेज करना। मैं एक बार आपके सामने चैट जीपीटी में फिर से एक बार डालता हूँ मैं क्या क्या और एग्जाम्पल आते हैं फाइनेंशियल टूल्स का। फाइनेंशियल, ये देखिए चैट जीपीटी में मैंने डाला फाइनेंशियल टूल्स, Refers to software application, platforms, calculators or resource designed to help individual business and organization manage various aspects of their finances more effectively. यहाँ पर विद बजट करना, बजटिंग करना, इन्वेस्टिंग, ट्रैकिंग, एक्सपेंस, ये मैं काम करता हूँ, ये आपके नोट्स पे डाल देता हूँ। एक बार रुकिए, मैं आपके नोट ताकि बाद में आप रीड तो कर पाओगे। एकदम नीचे लास्ट पेज में ये देखिए, financial tools refer to software applications, platforms, calculators और resources design to help individuals या फिर business and organization manage various aspects of their finance more efficiently, more effectively. तो वही फाइनेंशियल टूल्स हो गया, जो मेन मेन चीज़ था वो मैंने बता दिया आपको इधर, ठीक है। तो अब आपको बस इतना ज़्यादा डीप नहीं जाना है इस मैटर में, इसके रिगार्डिंग ज़रूरत नहीं है, नहीं तो मैं खुद ले जाता आपको। तो I think अब आपको फाइनेंशियल प्लानिंग के तीन मेजर कंपोनेंट आपको समझ में आ गए। फाइनेंशियल रिसोर्सेज क्या हो गया, पैसा, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, बैंक वगैरह। फाइनेंशियल टूल्स क्या हो गया, जो मैनेज करते हैं आपके रिसोर्सेज को। और फाइनेंशियल गोल्स क्या हो गया, हमारा गोल्स कुछ भी हो सकता है, घर घर खरीदना, गाड़ी खरीदना, बिलियनर बनना, कुछ भी हमारा फाइनेंशियल गोल हो सकता है। तो financial planning equivalent to financial resource plus financial tools plus financial goals, तो ये आपको आराम से ध्यान में रहेगा। तो अब I think हमने ये सारा चीज़ पढ़ा है, तो आपको याद दिला दो, पहले मैंने यहाँ तक तो रिवाइज करा ही दिया था। स्ट्रेटेजी डिफरेंट हायरार्की लेवल्स भी आपको आराम से हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। Corporate level strategy, business unit level strategy, functional level strategy आराम से ध्यान में आया, ये अच्छे से याद आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। फाइनेंशियल प्लानिंग में क्या, financial resource, financial tools, financial goals, three components of financial planning. अब बस दो ही टॉपिक बचता हमारा क्या, एक तो interface between financial policy and strategic management, एक इंटरफेस हो गया, और दूसरा बैलेंसिंग फाइनेंशियल गोल्स वैसे भी सस्टेनेबल ग्रोथ, क्योंकि मैंने कहा था इस चैप्टर का सबसे कोर चीज़ ही है सस्टेनेबल ग्रोथ, उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। एक एक करके हम स्टार्ट करते हैं। चलिए पहले हम समझते हैं interface of financial policy and strategic management. तो interface of financial policy and strategic management अभी हम समझेंगे। यहाँ पर अब देखिए लिखा हुआ क्या स्टार्टिंग में, financial policy और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के बीच का इंटरफेस क्या है। इंटरफेस का मतलब होता है इंटरेक्शन, आप इंटरेक्शन बोल सकते हो, लिंकेज बोल सकते हो दोनों के बीच में, दोनों के बीच में कनेक्शन क्या है वो बोल सकते हो। तो ऑब्वियसली बात है financial policy और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में कनेक्शन है। हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस क्या है, है ना, क्लियर एंड रियलिस्टिक स्ट्रेटेजी होनी पड़ेगी, फाइनेंशियल रिसोर्सेज भी होना पड़ेगा, मैनेजमेंट टीम भी होना पड़ेगा। ये हमने थ्री एलिमेंट्स देखा था। तो मतलब क्या सिर्फ financial policy से आप धंधा चला लोगे? नहीं, आपका अगर स्ट्रेटेजी नहीं है तो सिर्फ financial policy करके कुछ फायदा नहीं है। आपका एक बिजनेस आइडिया होना पड़ेगा, स्ट्रेटेजी होना पड़ेगा धंधा चलाने का, सिर्फ पैसा कोई काम का नहीं है। सेम वैसे अगर आपके पास स्ट्रेटेजी है लेकिन आपके पास पैसा नहीं तो भी फिर कोई काम का नहीं है। तो इसलिए दोनों के बीच में कनेक्शन है, दोनों के बीच में लिंकेज है, financial policy and strategic management दोनों के बीच में लिंकेज है। अब ये क्या कहना चाहता है हमारा थ्योरी, यहाँ पर ये कहा हो गया कि दोनों के कनेक्शन को अगर आपको समझना है तो सबसे पहले एक फैक्ट से आप वाकिफ हो जाइए। अगर आपको दोनों के बीच में financial policy एंड या स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के बीच का इंटरफेस को समझना है तो एक बात आप क्लियरली समझ लीजिए कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो है उसका स्टार्टिंग पॉइंट भी पैसा ही है और एंडिंग पॉइंट भी पैसा है। हम पैसे कमाने के लिए स्टार्टिंग में पैसा लगा रहे हैं, हम धंधा क्यों चला रहे हैं? ताकि हम पैसा कमाएं। तो स्टार्टिंग में हम पैसे लगाते हैं धंधे में और एंड में भी हम पैसे निकालने, एग्जिट करने का भी मेन ये रहता है पैसा। तो स्टार्टिंग पॉइंट भी है पैसा, एंडिंग पॉइंट भी है पैसा। अब मान लीजिए उनके पास बहुत पैसा है, पर क्या उनका पेट भर गया? नहीं भरा, अभी भी उनका पेट खाली है। उनको लगता है मैं वर्ल्ड का नंबर वन पैसा वाला बन जाऊं, है ना। तो स्टार्टिंग पॉइंट भी उनका पैसा है, एंडिंग पॉइंट भी उनका पैसा ही है। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है? Money, and the end point of that organisation is also money. कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, चाहे वो एग्जिस्टिंग बिजनेस को रन कर रहा हो या फिर वो अपने नए प्रोजेक्ट पे काम करना चाहता हो, बिना पैसे के, बिना फाइनेंशियल बेस के वो ऑर्गेनाइजेशन रन ही नहीं होती। देखिए, no organisation can run an existing business और promote a new expansion project.
वो कर ही नहीं सकता अगर उसके पास फाइनेंशियल बेस ना हो। फाइनेंशियल बेस दो प्रकार का होता है, आपका एक इंटरनली मोबिलाइज फाइनेंशियल बेस, एक होता है externally mobilise financial. Internally mobilise का मतलब क्या हो गया कि जो हम इंटरनली फाइनेंशियल जनरेट करते हैं, इंटरनली फाइनेंस को जनरेट करते हैं। कैसे? जैसे मान लीजिए मैंने गुड्स वगैरह बेचा, पूरे साल भर में पैसे कमाए, प्रॉफिट कमाए, उसको मैंने डिविडेंड ज़्यादा नहीं दिया, रिटेन अर्निंग में रख लिया, तो री इन्वेस्टमेंट के लिए मेरे पास इंटरनली पैसे जनरेट हो गए। या फिर मान लीजिए मैंने कॉस्ट वगैरह रिड्यूस कर दिया जिसकी वजह से हमारे कैश फ्लो बढ़ गए, है ना, कॉस्ट कटिंग वगैरह किया, तो इस तरीके से मैंने इंटरनली फाइनेंशियल फाइनेंस को जनरेट किया, तो वो भी अच्छी बात है। और या फिर एक्सटर्नली मतलब आपने डेट या इक्विटी के थ्रू पैसे उठाए आपने, तो वही बोलना चाह रहा है कि एग्जिस्टिंग बिजनेस को अगर आपको रन करना है, नया प्रोजेक्ट पे काम करना आपको, बिना इंटरनली मोबिलाइज फाइनेंशियल बेस या एक्सटर्नली फाइनेंशियल बेस, दोनों में से जो भी हो, उसके बिना आप चला ही नहीं सकते। मतलब अल्टीमेटली कोर क्या है, फाइनेंस, पैसा के बिना कुछ नहीं हो सकता आज के जीवन में। ये तो हमने देख भी लिया। हम इतनी पढ़ाई लिखाई ये सब क्यों करते, कहीं ना कहीं घर चलाने के लिए, घर चलाने के लिए क्या चाहिए, पैसा चाहिए। तो अब यहाँ पर आप समझ लीजिए दोनों के बीच में बीच में इंटरफेस पढ़ाने के लिए मैं चार पॉइंट का जिक्र करूंगा। पहला है सोर्सेज ऑफ फाइनेंस। अब सोर्सेज ऑफ फाइनेंस में क्या कहना चाहता है, कोई भी स्ट्रेटेजिक प्लान का इंपॉर्टेंट डायमेंशन क्या है, सोर्सेज ऑफ फाइनेंस। आपके पास कोई स्ट्रेटेजी है, कोई स्ट्रेटेजिक प्लान है, है ना, उसको एग्जीक्यूट करना है तो भाई पैसे चाहिए, है ना। तो जो पैसा चाहिएगा वो पैसा इक्विटी भी से भी मंगा सकते हो या फिर आप डेट से मंगा सकते हो। तो generation of fund may be out of ownership capital और बोरोड कैपिटल। ओनरशिप कैपिटल यानी इक्विटी से, बोरोड कैपिटल यानी डेट, लोन वगैरह ये सब आ जाएगा, है ना, वो लिखा हुआ है। तो यानी पहला वाला मैंने आपको समझा दिया, पहला स्ट्रेटेजिक प्लान, प्लान का स्ट्रेटेजिक प्लान का पहला इंपॉर्टेंट डायमेंशन क्या है, sources of finance, that is equity या फिर डेट। दूसरा वाला है कैपिटल स्ट्रक्चर। हमें यानी जो भी पॉलिसी मेकर है, जो भी स्ट्रेटेजिक प्लान बनाएगा, उसको कैपिटल स्ट्रक्चर डिसाइड करना पड़ेगा। कैपिटल स्ट्रक्चर का मतलब कैपिटल का क्या स्ट्रक्चर रहेगा, डेट का कितना स्ट्रक्चर है, कैपिटल का क्या रहेगा, इक्विटी का कितना रहेगा। मतलब कैपिटल स्ट्रक्चर का मतलब ये डेट इक्विटी रहेगी। आप डेट कितना रखोगे, इक्विटी कितना रखोगे। जैसे अलग अलग इंडस्ट्री का नॉर्म्स भी रहता है, किसी किसी का नॉर्म्स है कि टू इस टू वन से ज़्यादा डेट इक्विटी रेशियो नहीं होना चाहिए, किसी का रहता है वन इस टू वन से ज़्यादा डेट इक्विटी रेशियो नहीं रहना चाहिए, किसी का रहता है पॉइंट फाइव से ज़्यादा डेट इक्विटी रेशियो नहीं रहना चाहिए। वो अलग अलग रहता है। There are some norms for debt equity ratio which need to be followed for minimising the risk of excessive loans. कि ज़्यादा लोन होने से वह रिस्क बढ़ जाता है, ये आपको समझना है, है ना। तो कैपिटल स्ट्रक्चर में क्या desired mix of equity capital and debt capital, मतलब आप वही डेट कितना उठाओगे, इक्विटी कितना उठाओगे, डेट इक्विटी रेशियो को ध्यान में रखते हुए। तो मैंने दो पॉइंट आपको समझा दिया, एक है सोर्सेज ऑफ फाइनेंस, आपका इंपॉर्टेंट डायमेंशन है स्ट्रेटेजिक प्लान का, और दूसरा है कैपिटल स्ट्रक्चर, पे ध्यान देना, that is debt equity ratio. तीसरा है investment and fund allocation decision, है ना, ये एक और इंपॉर्टेंट डायमेंशन है स्ट्रेटेजिक प्लान का, है ना। क्या investment and fund allocation decision, मतलब जो पैसे उठाए आपने, सोर्सेज ऑफ फाइनेंस, चलो आपने बोला कि पचास करोड़ रुपए मुझे पैसे चाहिए, तो मैं डेट और इक्विटी से उठा लूंगा। डेट से मान लीजिए थर्टी करोड़ उठाया, इक्विटी से मान लीजिए ट्वेंटी करोड़, जो भी एक्स वाई।
अब ये जो पैसे हमने उठाए, ये पैसे क्यों उठाए? ताकि इन्वेस्टमेंट करें। इन्वेस्टमेंट कहाँ करें? अलग अलग इन्वेस्टमेंट प्रपोजल हो सकता है, इसको थ्री ग्रुप्स में बांटा गया। आप चाहो तो वो जो इन्वेस्टमेंट आपको पैसे मिले, आप नया प्रोडक्ट ऐड कर दो। जितने प्रोडक्ट पहले आपके पास थे वो एक नया प्रोडक्ट ऐड कर दीजिए, या फिर आप एक काम कीजिए, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट का ही लेवल ऑफ ऑपरेशन इंक्रीज कर दीजिए, मतलब उसका प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए, आप ऐसा कर सकते हो। या फिर आप कोई नए टेक्नोलॉजी से नए सिरे से काम करके जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसी का कॉस्ट को रिड्यूस कर दीजिए, मतलब आप नए तरीके से काम स्टार्ट कीजिए एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट में, डेट इज आपका नया अप्रोच, नया अप्रोच से ही आप एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट पे काम कीजिए और कॉस्ट रिड्यूस कीजिए और रिसोर्सेज का एफिशिएंटली यूटिलाइज कीजिए, उससे भी आपका फायदा होगा। कुछ पैसे से कुछ ऐसी नई टेक्नोलॉजी की मशीन वगैरह खरीद लीजिए जिससे आपका नया अप्रोच से काम होगा, कॉस्ट रिडक्शन होगा, आप ऐसा कर सकते हो। तो तीन तरीका आपके पास है, मैंने आपको बता दिया। इन्वेस्टमेंट डिसीजन में क्या है, तीन तरीका आपके पास है। पहला, नया प्रोडक्ट ऐड कर लीजिए, है ना। दूसरा, पुराने प्रोडक्ट का लेवल ऑफ ऑपरेशन बढ़ा दीजिए। तीसरा, नया अप्रोच से काम कीजिए, नया मशीन वगैरह खरीद लीजिए कि जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है उसका कॉस्ट रिड्यूस कर सको, जो भी आपके पास रिसोर्सेज है उसको एफिशिएंटली यूटिलाइज कर सको। तो ये आपने समझ लिया। तीसरा डिविडेंड, चौथा लास्ट है डिविडेंड पॉलिसी। डिविडेंड पॉलिसी में वही है जो मैंने पहले ही पढ़ाया था कि जो आपके पास पैसे आ रहे हैं उसमें से आप कितना डिविडेंड पे आउट रेशियो रखोगे, कितना रिटेंशन रेशियो रखोगे। बस एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो भी डिविडेंड पेमेंट रखो उसको स्टेबल वे में रखो और हर साल कांस्टेंट रखो जो भी आप रखोगे, यानी स्टेबिलिटी होना चाहिए डिविडेंड पेमेंट की। इसे desirable consideration that can have a positive impact on share price. आपने जो भी कंपनी का डिविडेंड पेमेंट स्टेबल रहता है कि शेयर प्राइस बढ़ने के आसार बढ़ जाते हैं। तो आई थिंक आपको ये आराम से समझ में आ गया बच्चे से। तो interface of financial policy and strategic financial management किस प्रकार से एग्जाम में लिखना है। पहला तो आपको ये लिखना है कि दोनों के बीच का इंटरफेस को अंडरस्टैंड करना है। तो अब एक बात को समझ लीजिए कि स्टार्टिंग पॉइंट भी ऑर्गेनाइजेशन का पैसा है, एंडिंग पॉइंट भी ऑर्गेनाइजेशन का पैसा है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपने एग्जिस्टिंग बिजनेस को रन नहीं कर सकता या फिर मान लीजिए नया प्रोजेक्ट को एक्सपांड नहीं कर सकता, है ना, प्रमोट नहीं कर सकता, नया प्रोजेक्ट को प्रमोट नहीं कर सकता अगर उसके पास इंटरनली या फिर एक्सटर्नली जनरेटेड फाइनेंशियल बेस ना हो। इंटरनली जनरेटेड या फिर दोनों internally and externally generated financial base. फिर हमने अब बात किया था यहाँ पर चार पॉइंट के बारे में जो कि आपका स्ट्रेटेजिक प्लान का इंपॉर्टेंट डायमेंशन है। पहला सोर्स ऑफ फाइनेंस, उसी को financial policy बोलते हैं, सोर्स ऑफ फाइनेंस यानी इक्विटी कैपिटल लाओगे कि डेट कैपिटल लाओगे, ओनरशिप कैपिटल या फिर आपका बोरोड अमाउंट। दूसरा है कैपिटल स्ट्रक्चर, डेट रेशियो कितना होगा, इक्विटी रेशियो कितना होगा, मतलब दोनों कितना रेशियो में कैसे लेके आओगे उसके रिगार्डिंग नॉर्म्स को भी ध्यान में रखो। ये हमने दूसरा देखा। तीसरा जो इन्वेस्टमेंट कहाँ करोगे वो पैसे का, तो इन्वेस्टमेंट करने का तीन प्रपोजल यहाँ पर दिया गया है। पहला, आप नया प्रोडक्ट ऐड कर लीजिए। दूसरा, आप एक काम कीजिए, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट का लेवल ऑफ ऑपरेशन बढ़ा दीजिए, क्वांटिटी बढ़ा दीजिए, प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए। तीसरा, आप ऐसा कर सकते हो, कॉस्ट रिड्यूस कर सकते हो, नया अप्रोच लेके आइए, जो पैसा मिला है नया अप्रोच के जरिए कॉस्ट रिड्यूस कीजिए, रिसोर्सेज का एफिशिएंटली यूटिलाइज कीजिए। तो ये आपने पढ़ा यहाँ पर तीसरा पॉइंट। चौथा एक और बचा था डिविडेंड। तो डिविडेंड के मामले में वही कि हम कितना पैसा बचा है, कितना डिविडेंड बांटे, और डिविडेंड में स्टेबिलिटी होना चाहिए, वो शेयर प्राइस को बढ़ाने में मदद भी करेगा। Dividend policy decision deals with the extent of earnings to be distributed as dividend and the extent of earnings to be retained for future expansion. कोई कितना रिटेंशन, कितना पेमेंट डिविडेंड का। Thus, the financial policy of a company cannot be worked out in isolation और other of other functional policy. बोला कि वही यहाँ पर कि आपका सिर्फ अकेला financial policy, isolated financial policy कुछ नहीं कर सकता, वैसे स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट भी आइसोलेटेड में कुछ नहीं कर सकता। इन सबका इंटरेक्शन होगा, मिलन होगा, तभी आप प्रॉपर तरीके से आप धंधा कर पाओगे। It has a wider appeal and closer link with the overall organization performance and direction of growth. तो I think ये तो बस लिख दीजिएगा, अब आपको इतना मैंने समझा दिया, मेरे ख्याल से हाईलाइट भी करा दिया, अब आप आराम से ये लिख लोगे, है ना, आराम से लिख लोगे आप इसे तीन टाइप का, तो आप आराम से लिख लोगे, मैंने एकदम अच्छे से आपको समझा दिया। अब बस बचता हमारे एक last topic, that is balancing financial goals with with sustainable growth. बस ये पॉइंट बचता है, फिर हमारे चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो देखिए financial goals and sustainable growth जो है ना, इनके बीच में बैलेंस करने की बात कर रहे हैं। बेसिकली होता है कि मैं आपको बताऊं, बहुत सारी इंडस्ट्री से अगर आप देखोगे वो फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने के चक्कर में, है ना, सस्टेनेबल ग्रोथ छोड़िए, वो हाई ग्रोथ के पीछे भागेंगे। अब आप बोलोगे सर हमें तो फाइनेंशियल गोल्स अचीव करना है, हमें तो इतने टाइम के बाद इतना बिलियनर बनना है, अब अगर हम सस्टेनेबल ग्रोथ लाएंगे तब तो फिर बुढ़ापा आ जाएगा हमारा, हम तो जी नहीं पाएंगे, हमें तो एकदम रातों रात सक्सेस चाहिए, है ना, हाई ग्रोथ चाहिए हमें। और आप देखोगे भी बहुत सारी कंपनीज ऐसी है जो हाई ग्रोथ के चक्कर में लास्ट में डूब जाती है। आप बोलोगे सर ऐसे कैसे हाई ग्रोथ के चक्कर, यानी हाई ग्रोथ होने के बाद डूब जाती है। यस, मैं सच बता रहा हूँ। अब बहुत सारी कंपनीज ऐसी है, वो क्या करती है पता है, स्टार्टिंग में मार्केट बनाने के चक्कर में, है ना, मार्केट बनाने के चक्कर में वो कंपनी क्या करती है, बहुत सारा पैसा डेट में उठा लेती है मार्केट से, इन्वेस्टर से बहुत सारा पैसा उठा लेती है, और उसके बाद एग्रेसिवली मार्केटिंग करते हैं, एग्रेसिवली मार्केटिंग करते हैं बहुत गंदी तरीके से, हर जगह में मार्केटिंग करेंगे, एड कैंपेन चलाएंगे वगैरह वगैरह, सेलिब्रिटी वगैरह को हायर करेंगे, उनको अमीर बनाएंगे, है ना, और आईपीएल वगैरह सब में घुस जाते हैं, है ना, हर जगह में घुस के एग्रेसिवली वो मार्केटिंग करते हैं। तो शुरुआत में तो उनको बहुत अच्छा हाई ग्रोथ मिलता है, बहुत ऊपर जाता है, मतलब जो उनका ग्राफ है ना, सेल्स का ग्राफ, वो जो है ना ऐसे ऊपर जाता है, ऊपर जाता है, और बाद में जब पैसा खत्म हो जाता है, है ना, कि पैसा आप इतना एग्रेसिव सेल करने के पीछे जाओगे, एग्रेसिवली मार्केटिंग करोगे, पैसे भी बहुत लगते हैं मार्केटिंग, बाद में कैश बर्न हो हो के हो हो के पैसा तो हो जाता खत्म, और उधर दूसरी कंपटीटर ताक में रहती है, दूसरी कंपटीटर आ जाती है, सस्ते दामों में ले आएगी वगैरह वगैरह, कुछ कुछ नई पॉलिसी के साथ आ जाती है, और फिर बाद में आपका क्या होता है, धड़ाम से आप नीचे गिरते हो। मतलब जो आपका ग्रोथ का ग्राफ ऐसे गया वो धाम से नीचे गिर जाएगा और आप हो जाओगे बर्बाद। ये फैक्ट होता है, आप हो जाओगे बर्बाद। तो वही सस्टेनेबल ग्रोथ की बात कर रहा है कि मतलब आप एग्रेसिव ग्रोथ के पीछे मत भागिए। कई बार ऐसा देखा गया कि फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने के चक्कर में हम एग्रेसिव ग्रोथ के पीछे भागते हैं और उस चक्कर में हम एंड में बर्बाद हो जाते हैं। अब सस्टेनेबल ग्रोथ के पीछे भागिए, मतलब आप ऐसा कोई भी कदम मत उठाइए जिससे आप बाद में बर्बाद हो सकते हो। इसका सीधा इशारा है कि आप ज़्यादा डेट में फंड रेस ना करें, बहुत ज़्यादा फंड रेस ना करें। आपका जो ग्रोथ होना हो, होगा ना, वो ग्रोथ बेसिकली इसी चीज़ पे निर्भर रहना चाहिए कि मान लीजिए आपके पास इतना कैपिटल है, आप उससे पैसा कमाइए। मान लीजिए आपने प्रॉफिट कमाया पूरे साल भर में वन सी आर, तो आप टेन ट्वेंटी लाख जो भी डिविडेंड आपको बांटना है स्टेबल वे में डिविडेंड बांटिए, बाकी पैसा रिटेन करके आप उससे री इन्वेस्टमेंट करके पैसा कमाइए। और आपको सच्चाई अगर मैं बताऊं, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में भी हमने वही पढ़ा था, आपको याद होगा हम ग्रोथ रेट कैसे निकालते थे, सस्टेनेबल ग्रोथ रेट हम कैसे निकालते थे, हम इसी प्रकार से निकालते थे कि आपका रिटर्न ऑन इक्विटी कितना है, जितना रिटर्न ऑन इक्विटी है, आपने पैसा कमाया कितना है, रिटर्न ऑन इक्विटी कितना है, उसमें से आप डिविडेंड कितना percent dividend pay out ratio देते हो और आपका बचता कितना है। यानी अगर आपको याद दे रहा हूँ सस्टेनेबल ग्रोथ रेट हम कैसे निकालते थे, हम बोलते थे रिटर्न ऑन इक्विटी आपका कितना है, उसमें हम रिटर्न रेशियो को मल्टीप्लाई करते थे। आपको याद होगा मैंने ऑलरेडी आपको सिक्योरिटी वैल्यूएशन में पढ़ाया है, वहां पर तो लॉजिकली एकदम अच्छे से पढ़ाया था, ऐसे पढ़ाया था मैंने कि मान लो फिफ्टीन परसेंट कंपनी कमा रही है, ठीक है, और इसका थर्टी परसेंट मान लीजिए डिविडेंड पे आउट रेशियो है, तो मतलब thirty percent dividend pay out ratio मतलब सेवेंटी परसेंट रिटर्न करेगी, है ना। तो फिफ्टीन परसेंट का सेवनटीन परसेंट मतलब हम बोलेंगे टेन पॉइंट फाइव परसेंट आपका ग्रोथ है, हम इस प्रकार से निकाल देते हैं। तो ये था क्या, ये फिफ्टीन परसेंट आर ओ ई है, ये फिफ्टीन परसेंट जो है ये क्या है, ये आर ओ ई है, इसका थर्टी परसेंट अगर आप यानी फोर पॉइंट फाइव परसेंट आप डिविडेंड बांट दोगे, बाकी सेवेंटी परसेंट जो आपका ग्रोथ होगा। तो यानी अगर आप सस्टेनेबल ग्रोथ हम फंडामेंटली वही लेते थे सिक्योरिटी वैल्यूएशन में और उसी सस्टेनेबल ग्रोथ की बात कर रहे हैं, बट अगर कंपनी चाहे तो कंपनी क्या कर सकती है, कंपनी हाई ग्रोथ ला सकती है। कैसे? कंपनी ने मान लीजिए इक्विटी फंड रेस करवा लिया है ना, और डेट फंड रेस करवा लिया, ऐसे डेट फंड वगैरह रेस करके मार्केटिंग वगैरह कैंपेन चला के कंपनी चाहे तो ग्रोथ को कंसिडर कर सकती है। पर हमने सिक्योरिटी वैल्यूएशन में जो सस्टेनेबल ग्रोथ रेट पढ़ा था वो पढ़ा था रिटर्न ऑन इक्विटी में रिटर्न रेशियो लगाना, और या फिर आप बोल सकते हो सस्टेनेबल ग्रोथ रेट आप कैसे निकालोगे, रिटर्न ऑन इक्विटी में आप रिटर्न रेशियो नहीं, one minus dividend pay out ratio, बात एक ही है।
अगर रिटेंशन रेशियो सेवेंटी परसेंट है और थर्टी परसेंट आपका डिविडेंड पे आउट रेशियो, तो वन माइनस थर्टी परसेंट आपका सेवेंटी परसेंट ही होगा। बात एक ही है आपका, है ना, बात एक ही है यहाँ पर आपका। तो इसी चीज के रिगार्डिंग बात करो, और इसमें एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, जैसे कि अगर आप ऑयल वगैरह की अगर आप बात करोगे तो फ्यूल की इंडस्ट्री जो है, हम देख रहे हैं कि फ्यूल खत्म हो जाएगा एक टाइम के बाद, तो जो उसके रिगार्डिंग कुछ कुछ गाइडलाइंस भी है, कुछ कुछ रूल्स भी है कि हम एक लिमिटेड फ्यूल का ही इस्तेमाल करेंगे ताकि फ्यूचर जनरेशन को भी उसका स्वाद मिल सके। वही यहाँ पर लिखा हुआ, अब ये जस्ट सेल्फ रीड करके छोड़ दीजिएगा, जो नेसेसरी चीज़ है वो मैं आपको मार्क करवाते जाऊंगा। देखिए, the concept of sustainable growth can be helpful for planning healthy corporate growth. This concept forces managers to consider the financial consequences of sales increase. मतलब ये कंसेप्ट कहता है कि आपको फोर्स करता है कि आप समझो कि आपका सेल्स इंक्रीज का क्या फाइनेंशियल कंसेक्वेंसेस बाद में हो सकता है, उसके चक्कर में डेट वगैरह उठाने पड़ेंगे, बर्बाद हो सकते हो। एंड टू सेट आप, और आपको ये समझाता है कि आप सेल्स ग्रोथ को जो सेट करो वो अपने ऑपरेटिंग एंड फाइनेंशियल पॉलिसीज को ध्यान में रखते हुए उसी के हिसाब से आप करो, एग्रेसिव सेल्स के पीछे आप मत भागिए, ठीक है। और यहाँ पर वही इसी के रिगार्डिंग लिखा हुआ है, बस आप रीड करके छोड़ दीजिएगा, एग्जाम के लिए काम का नहीं है, अगर आए तो अलग बात है। यहाँ पर बस वही कहा गया है कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज है वो करंट स्टेक होल्डर के साथ साथ फ्यूचर स्टेक होल्डर्स को भी ध्यान में रखो। जैसे फ्यूल अगर हम आज ही सारा खत्म कर देंगे तो फ्यूचर की जनरेशन वो क्या यूज करेगी, तो उनको भी ध्यान में रखिए। यहाँ पर sustainable growth rate is important to enterprise long term development. बहुत ज्यादा फास्ट ग्रोथ भी खराब है, बहुत ज्यादा स्लो भी खराब है। बहुत ज्यादा स्लो होगा तो भी दिक्कत ही है और फास्ट भी दिक्कत है। आप स्टेबल रखो, सस्टेनेबल ग्रोथ रेट अपना रखिए। और वही जो मैंने आपको लिखाया था, सस्टेनेबल ग्रोथ रेट क्या है, return on equity into one minus dividend pay out ratio, है ना। यानी और हम लिख सकते हैं R O E into dividend, sorry R O E into retention ratio भी लिख सकते हैं, एक ही बात है, है ना। ये चीज इसलिए इसी चीज को कंसिडर किया जाता है, मतलब एग्रेसिव सेल्स वगैरह ये सबको कंसिडर नहीं कर रहे हैं। अगर एग्रेसिव सेल्स वगैरह को कंसिडर करेंगे तो हाई ग्रोथ हो जाएगा। मतलब इसमें यही बोला गया कि बैलेंस कैसे करना है आपको, फाइनेंशियल गोल्स को बैलेंस कीजिए सस्टेनेबल ग्रोथ के साथ। बहुत ज़्यादा लालची मत बनिए, नहीं तो बाद में बर्बाद हो जाओगे, बाद में बर्बाद हो जाओगे, सच बता रहा हूँ मैं आपको। मुझे आज भी याद है अनअकैडमी की अगर मैं बात करूँ तो मुझे आज भी याद है उनका पहले बहुत ज़्यादा एग्रेसिव मार्केटिंग था, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव मार्केटिंग। अब उस चक्कर में वो उन्होंने कैश बर्न, काफ़ी कैश बर्न किया, बहुत ज़्यादा पैसे लुटाए उन्होंने उस चक्कर में, और फिर बाद में वो डेफिसिट में आ गए और उन्होंने फिर उनको बहुत सारी जगह से कैंपेनिंग हटाना पड़ा और फिर बाद में उनका बहुत नुकसान हुआ। तो इसलिए वहाँ पर नुकसान होता आपका। अब यहाँ पर मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ, जैसे कि हमने अभी यहाँ पर वेरिएबल्स कुछ कुछ लिखे हुए, ये चार वेरिएबल्स लिखे हुए, इसको समझाना है मुझे आपको प्रैक्टिकली, जो थ्योरी आईसीए का लिखा हुआ है इसको मैं आपको प्रैक्टिकली समझाऊंगा। देखिए सस्टेनेबल ग्रोथ रेट इक्वल क्या है, रिटर्न ऑन इक्विटी इनटू आप लिख सकते हो one minus dividend pay out ratio, ये तो है, है ना। अब रिटर्न ऑन इक्विटी को मैं कैसे लिख सकता हूँ? रिटर्न ऑन इक्विटी मतलब क्या कि इक्विटी फंड में कितना पैसा कमाया, कितना रिटर्न कमाया, मतलब ये रिटर्न बाय इक्विटी है, और या फिर हम इसको बोल सकते हैं net profit by equity, net profit by equity बोल सकते हैं हम इसको। मतलब डेट इज हम एस जी आर इक्वल ये भी बोल सकते हैं, सस्टेनेबल ग्रोथ रेट हम ये भी बोल सकते हैं net profit by equity into one minus dividend pay out ratio. ये भी, ये ध्यान रखिएगा एक बार, ये मैंने लिखा है, इसको आप ध्यान रखिएगा, तो आप ध्यान रखिएगा। अब मैं आपको इनका थ्योरी पढ़ाता हूँ। देखिए इसमें बोला कि जो सस्टेनेबल ग्रोथ रेट है वो कुछ कुछ वेरिएबल्स है जिससे हम अचीव करेंगे सस्टेनेबल ग्रोथ रेट। क्या लिखा हुआ है? वेरिएबल टिपिकली इंक्लूड्स, पहले तो ये अंडरलाइन कीजिए, the sustainable growth rate is a measure of how much a firm can grow without borrowing more money. यानी आप मार्केट से पैसा नहीं उठा के बिना किसी फर्दर बोरोइंग के आप कैसे ग्रोथ कर सकते हो, वही सस्टेनेबल ग्रोथ रेट है। उसमें वेरिएबल्स में कुछ कुछ पॉइंट लिखा हुआ है, देखिए net profit margin on new and existing revenue, ये आपका क्या नेट प्रॉफिट मार्जिन, इन सब का एक्यूमुलेशन करके। तो आप देखिए इसका पहले वाला का क्या बन रहा है, net profit margin on new and existing revenue, revenue में क्या नेट प्रॉफिट है, यानी नेट प्रॉफिट बाय टर्नओवर है। तो चलिए मैं लिख देता हूँ एक बार यहाँ पर नेट प्रॉफिट बाय टर्नओवर, ये। फिर asset turnover ratio, asset turnover ratio मतलब टर्नओवर बाय एसेट होगा, एसेट टर्नओवर रेशियो मतलब टर्नओवर बाय एसेट है। और तीसरा है asset to equity ratio, asset by equity. और चौथा है रिटेंशन रेट यानी इनटू रिटेंशन रेशियो। तो अब आप देखिए बोला, अब इनका कहना यह है कि वेरिएबल्स इसके अंदर यही है वेरिएबल्स आते हैं, मतलब इनके हिसाब से सस्टेनेबल ग्रोथ रेट जो है वो क्या है, net profit by turnover into turnover by asset into asset by equity. ये तीन वेरिएबल हैं और चौथा वेरिएबल है रिटेंशन रेशियो। तो अब देखिए यहाँ पर आप टर्नओवर टर्नओवर तो कट हो जा रहा है, एसेट एसेट तो कट हो जा रहा है, बच क्या रहा है देखिए यहाँ पर S G R equal net profit by equity ही बच रहा है।
into retention ratio, जो मैंने यहाँ पर लिखा था net profit by equity ratio one minus DPR मतलब रिटेंशन रेशियो। मतलब ऐसा हो सकता है माइट बी एग्जाम में कि आपको ये इन्फॉर्मेशन दे दे जिससे आपको बोले एसजीआर निकालिए, जिससे आपको क्या पता बोल दे एसजीआर निकालिए। तो मान लीजिए, चलो मैं लिख लेता हूँ, एग्जाम्पल लिख लेता हूँ एक मैं, नेट प्रॉफिट है फिफ्टी करोड़, टर्नओवर है थाउजेंड करोड़, या चलो एट हंड्रेड करोड़ का टर्नओवर लिख देता हूँ, टर्नओवर है एट हंड्रेड करोड़ का, और एसेट हमारा है फिफ्टीन हंड्रेड सी आर का एसेट है, रिटेंशन रेशियो है सेवेंटी। तो क्या इससे हम एस जी आर नहीं निकाल सकते? यस, इससे हम एस जी आर निकाल सकते हैं। हम लिखेंगे net profit by turnover eight hundred into eight hundred by fifteen hundred into fifteen hundred by equity भी चाहिएगा हमें, इक्विटी एसेट आपका इसमें, चलो इक्विटी में मान लेता हूँ थाउजेंड सी आर का, थाउजेंड सी आर का इक्विटी है, रिटेंशन रेशियो सेवेंटी परसेंट। अब इस प्रकार से सस्टेनेबल ग्रोथ रेट आप ऐसे निकाल सकते हो। तो यहाँ पर आप देखिए ये एट हंड्रेड एट हंड्रेड तो कट ही कर दो आप सीधे ही, फिफ्टी बाई थाउजेंड आपका कितना आएगा, यानी फाइव परसेंट तो सेवेंटी, फाइव परसेंट का सेवेंटी परसेंट कितना होगा, three point five percent, point zero five भी लिख सकते हैं, बात एक किया तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट हमारा सस्टेनेबल ग्रोथ रेट है, ये हमने इस प्रकार निकाला। आई थिंक आपको ये क्लियर हुआ होगा अभी। तो ये वेरिएबल आपको याद रखना है, आप इसे याद आराम से याद होगा आपका, आप इसे याद रखोगे, ठीक है। क्या क्या है, net profit by turnover ratio, asset turnover ratio, asset equity ratio, retention rate, ये आप ध्यान में रखिएगा। थ्योरी अगर आए तो लिख दीजिएगा, अभी बेहतर रहेगा, इसको ध्यान में रखोगे और लिख दोगे अब यहाँ पर। तो मैंने मेन मेन चीज़ जो जो है वो मैंने हाईलाइट करवा दिया आपको यहाँ पर, जो जो चीज़ आपको लिख के आना चाहिए। और ध्यान रहे सस्टेनेबल ग्रोथ मॉडल एज्यूम करता है कि जो बिजनेस है ना वो अपना टारगेट कैपिटल स्ट्रक्चर को मेंटेन करेगा बिना किसी इक्विटी के इशू किए हुए, क्योंकि अगर आप इक्विटी इशू करोगे तो ऐसे सिचुएशन में ये फॉर्मूला कोई काम का नहीं, क्योंकि आप फर्दर इक्विटी इशू करोगे तो और ग्रोथ होगा आपका, तो कोई इक्विटी इशू नहीं करोगे ये। और डिविडेंड पेमेंट रेशियो में भी कोई चेंज नहीं आएगा, वो जो टारगेट डिविडेंड पेमेंट रेशियो वही चलता रहेगा आगे फ्यूचर में भी, है ना। और आपका जो इंक्रीज सेल होगा वो भी रैपिडली इस मार्केट कंडीशन अलाउ उसी हिसाब से सेल होगा और एक्स्ट्रा कुछ नहीं होगा। मार्केट कंडीशन के हिसाब से जितना हम पैसा लगाएंगे उतना हम सेल करेंगे। तो ये एजम्पशन है, इसका कोई ज़्यादा कुछ खास काम नहीं है, बस इसको जस्ट गो थ्रू करके रख दीजिएगा। तो एग्जाम के लिए मैं आपको बस इतना ही बता रहा हूँ, आप balancing financial goals with sustainable growth में आप क्या लिख के आओगे, आप सबसे पहले ये लिखोगे कि आप जो मैंने ज्ञान दिया था आपको एग्रेसिव सेल कितना डेंजरस होता है, आप ये लिखोगे कि आपका सेल्स इंक्रीज का फाइनेंशियल कंसिक्वेंसेस भी होता है, हमें सेल्स ग्रोथ अपना उसी हिसाब से सेट करना चाहिए कि जो हमारा ऑपरेटिंग और फाइनेंशियल पॉलिसीज।
कंसिस्टेंटली उसके हिसाब से कंसिस्टेंट हो। बाकी ये ज्ञान नहीं लिखने से भी चलेगा, चाहो तो फ्यूल इंडस्ट्री का ज्ञान लिख सकते हो आप, है ना। फिर आप ये लिख सकते हो sustainable growth rate is important to enterprise long term development. Otherwise short term के लिए करना है तो आप करो बेकार का काम, अगर आपको लॉन्ग टर्म जाना है तो सस्टेनेबल ग्रोथ रेट चाहिएगा। टू फास्ट टू स्लो दोनों खराब है, दोनों का दोनों खराब है। फिर एसजीआर का मैंने आपको फॉर्मूला बताया, एसजीआर का फॉर्मूला ये और उसका वेरिएबल है ना, उसका वेरिएबल बताया जो आप ध्यान में रखोगे, और उसके रिगार्डिंग मैंने एग्जांपल भी दी थी, इससे अपने आप याद होगा। आप net profit by turnover, turnover by asset, asset by equity ध्यान में रखोगे तो अपने आप ये वेरिएबल याद आएगा। पहले वाला क्या देखो, net profit on new and existing revenue, revenue में नेट प्रॉफिट। दूसरा एसेट टर्नओवर रेशियो, ये देखिए टर्नओवर बाय एसेट। तीसरा एसेट इक्विटी रेशियो एंड चौथा है रिटेंशन रेट। तो अपने आप ही आएगा, है ना, अपने आप ही आएगा, आपको टेंशन की क्या, मैंने ये लिख भी तो दिया यहाँ पर, ये देखिए, इसलिए तो मैंने अलग से लिखा है, ठीक है। ये मैंने लिखा, मैंने हालांकि थोड़ा गंदा किए ताकि आपको समझा सकूं, तो आई थिंक ये आपको अब समझ में आ गया। सस्टेनेबल ग्रोथ रेट आप आराम से भी लिख पाओगे, ठीक है, जितना मैंने हाईलाइट किया ये लिख पाओगे। अब मुझे दो टॉपिक आपको और पढ़ाना छोटा छोटा, कि क्या चीज़ें जो ऑर्गेनाइजेशन को फाइनेंशियली स्टेबल बनाते हैं, और फाइनेंशियली स्टेबल और आपका फाइनेंशियली सस्टेनेबल एक हो गया और एक हो गया सस्टेनेबल नॉर्मल सस्टेनेबल, तो वो क्या चीज़ है। तो देखिए यहाँ पर आप ऐसी क्या चीज़ है जो जो ऑर्गेनाइजेशन को फाइनेंशियली सस्टेनेबल बनाएगा। तो ऑर्गेनाइजेशन को फाइनेंशियली अगर सस्टेनेबल बनाना है तो आप मेरी बात ध्यान से सुनिए, यहाँ पर कितने पॉइंट हम देख लेते हैं, सेवन पॉइंट्स हैं। तो ये सेवन पॉइंट्स आपको याद करना पड़ेगा, समझाऊंगा भी पर आपको याद भी करना पड़ेगा। पहला, आपका more than one source of income होना चाहिए। रियल लाइफ में हम ऐसे पर्सन भी बात करते हैं, हमारा एक से ज़्यादा सोर्स ऑफ इनकम होना चाहिए, क्योंकि एक में रहेंगे कहीं बर्बाद हो गए तो खत्म। आप देखोगे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का क्या एक सोर्स ऑफ इनकम है? नहीं, कितने सारे अलग अलग बिजनेस वो कर रहे हैं, पेट्रोकेमिकल, फाइनेंसिंग, डिजिटल, कोई नया ट्रेंड आते दिखता है वो उसमें धंधा खोल लेते हैं, जियो खोल लिया, कितना सारा धंधा उनका। क्या वो एक सोर्स ऑफ इनकम में डिपेंडेंट है? नहीं। ऑर्गेनाइजेशन तभी सस्टेनेबल रहेगी फाइनेंशियली जब वो more than one source of income अगर उसकी हो, क्योंकि एक तरफ से फाइनेंशियल पैसा नहीं आया तो दूसरी तरफ से मंगाओ, दूसरी तरफ से नहीं आया तो तीसरे तरफ से मंगाओ। इसलिए आप देखना बड़े से बड़ा व्यापारी हमेशा उसके बहुत सारे सोर्सेस ऑफ इनकम रहता है, एक सोर्स ऑफ इनकम नहीं रहता, ये आपको याद रहेगा। और have more than one way of generating income, है ना, एक से ज्यादा वे है उसके पास इनकम को जनरेट करने का। ये कहीं ना कहीं दोनों पॉइंट इंटर रिलेटेड टाइप का ही है, ध्यान रखिएगा। एक में है more than one source of income, more than one way of generating income.
फिर organisation must do strategic action and financial planning regularly. Obviously बात है, strategic decision, financial planning, action आप रेगुलरली करते रहिए। एडिक्वेट फाइनेंशियल सिस्टम होना चाहिए, गुड पब्लिक इमेज, अच्छी पब्लिक इमेज होनी चाहिए। जैसे अगर आप देखोगे रिसेंटली कुछ टाइम पहले हार्दिक पांड्या का क्या हाल हुआ था, इमेज उन्होंने खराब कर ली थी जीटी से जब वो मुंबई गए थे, है ना। अच्छी पब्लिक इमेज बनाओगे पैसा आएगा कहीं ना कहीं से। है फाइनेंशियल ऑटोनॉमी, यानी आप फाइनेंशियल रिलेटेड डिसीजन खुद से ले सको, ना कि दूसरे पे डिपेंडेंट हो आप। Autonomy, be clear about its values, value clarity, है ना, कि आप अपने वैल्यूज के रिगार्डिंग हम क्लियर हो यहाँ पर, यानी एथिकल वैल्यूज वगैरह बोल सकते हो यहाँ पर। तो ये सात पॉइंट आपको याद रखना, याद हो भी गया होगा मेरे ख्याल से, चार पांच पॉइंट तो याद हो ही गया होगा। One source of income, one way of generating income, adequate financial system होना चाहिए, अच्छी इमेज होनी चाहिए, फाइनेंशियल ऑटोनॉमी होनी चाहिए, strategic financial and planning regularly आप करते रहिए। तो ये पॉइंट जो है ये आपको याद करना है, मैंने आपको समझा दिया। अब ये तो फाइनेंशियली सस्टेनेबल है, देखिए दोनों क्वेश्चन आ सकता है, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकते हैं, एमसीक्यू आ सकता है। ये है फाइनेंशियली सस्टेनेबल का, ये है नॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन को फाइनेंशियली ओवरऑल सस्टेनेबल की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर इसके लिए क्या है, क्लियर स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन होना चाहिए, ठीक है। आप अपने एनवायरनमेंट को प्रॉपरली स्कैन कीजिए और आइडेंटिफाई कीजिए अपॉर्चुनिटीज फॉर इट्स वर्क। यानी हम अपने एनवायरनमेंट में देखिए, हर एनवायरनमेंट में हर अलग अलग अपॉर्चुनिटी होती है, तो आप कौन सी एनवायरनमेंट में हो जहां पर क्या बेस्ट अपॉर्चुनिटी, उसको ग्रैब कीजिए। फिर आप able to attract, manage and retain competent staff, क्योंकि आप अकेले कुछ नहीं कर सकते, मैनेजमेंट टीम चाहिए, तो उसके लिए आप कंपिटेंट स्टाफ जो भी उसको अट्रैक्ट करो, अच्छे पे दो आप उसे, वो अट्रैक्ट होंगे, मैनेज और रिटेन करके रखो, है ना, उसको छोड़ो मत। आप देखोगे आईपीएल मैच वगैरह में भी आ, हर टीम अपने जो क्वालिटी प्लेयर्स है उसको अट्रैक्ट करके रखती है, उसको अच्छा पैसा देती है, उसको रिटेन करके रखती है, है ना, वो छोड़ती नहीं है। Have an adequate administrative and financial infrastructure, obviously बात है, इंफ्रास्ट्रक्चर आपका अच्छा रहना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव इंफ्रास्ट्रक्चर भी, फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब आपके पास ऑप्शंस रहेंगे अलग अलग प्रकार के पैसे उठाने के, बैंक्स, इंस्टीट्यूशन वगैरह ये सब। Be able to demonstrate its effectiveness and impact in order to leverage further resources and get community support for and involvement in its work. तो चलो ठीक है, ये वाला भी वही यहाँ पर लिवरेज वगैरह करना है आपको, जैसे डेट इक्विटी का जो रेशियो, उसके लिए फर्दर क्या क्या रिसोर्सेज आपके पास है, है ना, उसका, है ना। बस मुझे भी थोड़ा सा ये समझ नहीं है लाइन क्या बोलना चाह रही है। एंड गेट कम्युनिटी सपोर्ट, समझ में तो आ रहा है वही कम्युनिटी का सपोर्ट मिले, जब कम्युनिटी का सपोर्ट मिलता है तो अपने आप आपका धंधा चल पड़ता है। तो ठीक है, अगर ये ज़्यादा समझ में नहीं भी है तो चार पॉइंट तो कम से कम लिख ही लोगे आप आराम से याद करके, है ना। तो आप यहाँ पर मैंने ये बता दिया, आपको रट्टा मारना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा रट्टा मार लीजिएगा।
तो बस काफ़ी है, बाकी एक मित्सुबिशी कॉर्पोरेशन का कुछ है कि ये नहीं पढ़ने से भी चलेगा। एंड इसी के साथ हमारे ये चैप्टर पूरा का पूरा खत्म होता है। आई होप यस थ्योरी है, मैं एग्री करता हूँ, थ्योरी है यहाँ पर ये। मैंने जितना, मैं नहीं कहूँगा कि मैंने बहुत बेस्ट पढ़ा है, पर जितना मेरे लिए पॉसिबल हुआ, जितना मुझे लगा प्रैक्टिकली मैंने आपको नॉलेज देने की कोशिश की है। बट थ्योरी तो थ्योरी में थ्योरी के जैसे ही पढ़ना पड़ेगा। प्रैक्टिकल में कॉन्फिडेंस के साथ बोलता हूँ कि मैंने बेस्ट पढ़ा है, थ्योरी ऐसे ही पढ़ाया जा सकता है, इससे बेहतर थ्योरी पढ़ा ही नहीं जा सकता, मेरा ऐसा मानना है। क्योंकि थ्योरी थ्योरी है, देखिए अब क्या कर सकते हैं, है ना। तो आई थिंक हमने अच्छे से पढ़ा, बस अब जरूरी आपको आपके एंड से रिवाइज करना, आप अपने एंड से रिवाइज करोगे तो चैप्टर आपको टफ नहीं लगेगा। चलिए ऑल द बेस्ट.